Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is jee Live Daily 3.0, जहां पर आज हमारा trigonometry का लेक्चर नंबर 2 है। कल ही बच्चों हमने यहाँ पे trigonometry का लेक्चर नंबर 1 किया था, जहां पर आपको मैंने याद दिलाया था कि 10वीं क्लास में आप क्या-क्या ऑलरेडी सीख चुके हो, ठीक है। तो आयोग के सारे बच्चों ने वहां पर जो है काफी एंजॉय किया होगा उस डिस्कशन को, क्योंकि वो सारी चीजें आप ऑलरेडी मास्टर कर चुके हो, ठीक है। वहां पर हमने कुछ भी नया नहीं सीखा था, लेकिन हाँ हमने प्रैक्टिस इतनी बेहतरीन तरीके से कर ली थी कि आपके जो भी वहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने चाहिए थे वो सब हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हमारा यहां पर समय आ चुका है कि हम यहां पर कुछ नई चीजें पढ़ना स्टार्ट करें। आपका जो लेक्चर 1 का एंड था, आखिरी के जो आपके यहां पे 5-10 मिनट का डिस्कशन था, उसके अंदर हमने ये रियलाइज किया कि हम अगर अपने trigonometry के डिस्कशन में केवल राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर का ही डिस्कशन करते रह जाएंगे तो बड़ी दिक्कतें हम यहाँ पे जो है साइन ऑफ 120 कभी आंसर नहीं कर पाएंगे। इनफैक्ट हम अपने जो साइन ऑफ 0 डिग्री है, साइन ऑफ 90 डिग्री है, उनके भी कोई बहुत अच्छे एक्सप्लेनेशंस नहीं दे पाते हैं अगर हम राइट एंगल ट्रायंगल का ही डिस्कशन करते हैं तो, ठीक है। So now we have already decided कि we need to move on, we need to learn trigonometry apart from right angle triangle as well, जिसका यहाँ पर हमारा आइडिया हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था कि हम यहाँ पे सर्कुलर सिस्टम में trigonometry अभी यहाँ पे पढ़ना चाहेंगे क्लास इलेवेंथ के अंदर। एंड uh, उसके पहले, उससे पहले कि हम यहाँ पे सर्कुलर सिस्टम में trigonometry पढ़ना स्टार्ट करें, हमें यहाँ पर angle मेजरमेंट्स भी जो है एक नए तरीके से देखते आना चाहिए, जहां पर सबसे इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पर रेडियन मेजर। आज के डिस्कशन में हमें वो सारी चीजें समझनी है और कुछ इंटरेस्टिंग सवाल भी करने हैं, जैसे कि आपके पास में यहाँ पर जो है एक क्वेश्चन ऑलरेडी आपको नजर आ रहा है, ठीक है, कि आपके पास में यहाँ पर अगर क्लॉक है तो आप उसके मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच में क्या जो है angle बता सकते हो। इस तरह के कुछ जो है बेहतरीन से सिंपल सिंपल से क्वेश्चन भी हम करने वाले हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप इस लेक्चर को अपने कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें। और अगर आप यहाँ पर नए हैं तो सबसे पहले आप Unacademy JEE चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपके डिस्कशन इस तरीके से रेगुलर बेसिस पे हो रहे हैं, not just for mathematics, for all the three subjects, physics, chemistry, maths. हम सभी एजुकेटर्स आपके साथ में यहाँ पे लाइव आते हैं, रोज आते हैं और आपको यहाँ पे JEE के लिए तैयार करते हैं। इसके साथ साथ बच्चों आपके यहाँ पे जेपीपी सेशंस भी होते हैं, पीवाईक्यू सेशंस भी होते हैं, which actually helps you further practice on the topics that we have done through JPP sessions and PYQs करके आपको पता चलता है कि किस लेवल तक आपके यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चंस uh, जो है एक्सपेक्ट किए जाते हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप यहाँ पे सारे के सारे सेशंस को अटेंड करें, कोई भी यहाँ पर मिस आपको नहीं करना है, ठीक है। और हमारे साथ में कनेक्टेड रहने के लिए आप टेलीग्राम चैनल जो Unacademy JEE का है उसको जो है ज्वाइन कर सकते हैं और मेरी प्रोफाइल को फॉलो जरूर कर लें ऑन अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म, क्योंकि मैं वहां पर कई सारे क्लासेस लेता हूं जो फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, जिनको हम स्पेशल क्लासेस बोलते हैं। उसके साथ साथ ही वहां पर कई सारे कोर्सेस हमारे रेगुलर बेसिस पे आते हैं, आप उनमें भी एनरोल कर सकते हैं अगर आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया है तो, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप ये काम जरूर कर लें। साथ ही साथ आपको live daily dot M E slash J को अपने मोबाइल ब्राउजर में पिन कर लेना चाहिए, ताकि आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से सारे जो लेक्चर्स हैं Unacademy JEE के उनको एक्सेस कर पाओ। This is the collection of all the links जो हमने यहाँ पर जो है आपके यूट्यूब के ऊपर लेक्चर्स लिए उनके लिंक्स आपको यहाँ पे मिल जाती हैं और आपको यहाँ पर उनके पीडीएफ notes भी डाउनलोड करने के लिए मिल जाते हैं, which makes it easy for student to actually go through all the lectures once again through revision और maybe learning it for the first time again. अगर आप करते हो कोई भी यहाँ पे टॉपिक पहली बार समझने की कोशिश करते हो तो भी ये लिंक आपको काफी हेल्प करती है, ठीक है। और साथ ही साथ आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म की अगर मदद लेनी है जहां पर आपको लाइव एंड इंटरेक्टिव सेशंस मिलते हैं, टेस्ट सीरीज मिलती है, डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, then you can join that. यहाँ पर बेनिफिट क्या है कि जे लाइव डेली की पूरी टीम वहां पर मौजूद है ऑलरेडी, लेकिन उसके साथ साथ इंडिया के और भी टॉप एजुकेटर्स हैं जिनके साथ मिलकर यहां पर बच्चों ने ऑलरेडी बहुत अच्छा रिजल्ट निकाला हुआ है। आप भी उनमें से ही एक बन सकते हैं by continuing your studies on Unacademy subscription platform. Sameer live के साथ में ज्वाइन करेंगे then you will also help me understand कि आप सारे बच्चे ऑलरेडी मेरे स्टूडेंट रह चुके हैं ऑन Unacademy JEE, लेकिन फर्दर यहां पर जो है पढ़ाई के लिए सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर अभी आ रहे हैं, ठीक है। So with that basic introduction let us start our today's discussion. यहां पर हमारा जो डिस्कशन होगा आज का काफी मतलब अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बहुत सिंपल लगना चाहिए, ठीक है। मेक श्योर कि आपको सिंपल लगे। अगर आपको यहां पे कोई सा भी एक पॉइंट है जो आपको दिक्कत दे रहा है then आपने यहां पर लेक्चर को या फिर उतने पर्टिकुलर पोर्शन को एक बार फिर से देख लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपको इस लेक्चर में दिक्कत आएगी तो आगे जाके भी आपको थोड़ी सी दिक्कत फेस करनी पड़ सकती है, क्योंकि हम यहाँ पे trigonometry अगर कभी भी पढ़ेंगे तो हम यहाँ पे angle के बिना तो है हमारा डिस्कशन कभी कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप आज के लेक्चर के अंदर जो भी कॉन्सेप्ट्स बताए जा रहे हैं उनको अच्छे तरीके से पकड़ लें, ठीक है। Alright, so let us begin. Let us let us first of all discuss किया यहाँ पे angle होता क्या है। कितने बच्चे यहां पर ऑलरेडी जानते हैं कि angle क्या होता है? Angle basically measure of rotation होता है, है ना। हम यहां पे कभी भी कोई एक जैसे कि क्वांटिटी को अगर मेजर करना चाह रहे होते हैं तो पहले पता तो होना चाहिए कि वो क्वांटिटी क्या है। अगर मैं लेंथ मेजर करना चाह रहा हूं तो मेरे दिमाग में एक आइडिया होना चाहिए कि यार ये बेसिकली एक डिस्टेंस जैसी कोई क्वांटिटी है जो मुझे मेजर करनी होती है। फिर हम डिसाइड करते हैं कि उसकी यूनिट क्या होना चाहिए, कि हम डिस्टेंस जो है वो मीटर में मेजर करना चाह रहे हैं, फुट में मेजर करना चाह रहे हैं, माइल्स में मेजर करना चाह रहे हैं, वो सब हम बाद में डिसाइड करते हैं, लेकिन पहले तो क्वांटिटी एस्टेब्लिश करते आना चाहिए। तो सबसे पहले angle के बारे में हमें जो पता होना चाहिए वो क्या है, angle का हम यहाँ पे मेजरमेंट करना चाह रहे हैं तो भाई angle होगा क्या, ठीक है। तो बेसिकली आपको अगर यहाँ पे कोई एक रे दी जा रही है और आप उसको रोटेट कर रहे हो तो आपने उस रे को कितना रोटेट किया, अगर आपको ये रिपोर्ट करना है तो यहां पर जो वैल्यू आपको पता चलती है वही हम यहां पे angle से डिनोट करते हैं या फिर उसी को हम angle बोलते हैं, ठीक है। अब यहां पर जो रोटेशन हो सकता है आपका वो बेसिकली दो डायरेक्शन में हो सकता है। आप इनिशियल पोजीशन से या तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, है ना, आप सही को पता है यहां पे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है। तो अगर हम क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहे हैं then जो हमारा यहां पे साइन कन्वेंशन है वो हमने ऐसा डिसाइड करके रखा है कि this particular direction is considered as positive measurement of angle, ठीक है। ये पॉजिटिव मेजरमेंट ऑफ angle का हमारा जो है डायरेक्शन है। लेकिन आप अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाओगे, अगर आप अपने जो इनिशियल पोजीशन है उसके कंपैरिजन में रे को अगर रोटेट कर रहे हो इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, then इस angle मेजरमेंट को हमने बेसिकली नेगेटिव बोल के रखा है, ठीक है। लेकिन यहां पे पॉजिटिव नेगेटिव के साथ साथ अब आपको और भी क्या बताते आना चाहिए, मैग्नीट्यूड बताते आना चाहिए कि यार आपने कितना रोटेट किया है ना। आपने अगर इस डायरेक्शन में रोटेट किया तो हम उसको नेगेटिव वैल्यू के साथ में डिनोट करेंगे, इस डायरेक्शन में अगर रोटेट किया तो पॉजिटिव के साथ में रोटेट करेंगे, लेकिन कितना, अगर आपको वो बताना है तो आपके पास में क्या होना चाहिए, आपके पास में कोई एक यूनिट होना चाहिए अपने angle को बताने के लिए। जैसे कि अगर मुझे बताना है कि ये पेन जो है कितना बड़ा है, अगर मुझे बताना है कि ये पेन कितना बड़ा है, तो उसके लिए मेरे पास में कोई एक सेंटीमीटर वाली यूनिट या फिर मेरे पास में इंच वाली यूनिट, कुछ ना कुछ होना चाहिए जिसके टर्म्स में बता पाऊंगा कि इतने सेंटीमीटर लॉन्ग है। वैसे अगर मुझे बताना है कि angle एग्जैक्टली कितना है तो मेरे पास में कुछ ना कुछ यूनिट्स होना चाहिए। अब जैसे लेंथ मेजर करने के लिए, वेट मेजर करने के लिए हमारे पास में डिफरेंट यूनिट्स होती हैं, वैसे ही angle मेजर करने के लिए भी हमारे पास में डिफरेंट यूनिट्स होती हैं। लेकिन सबसे फेमस वाली जो है उसी से स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे फेमस angle मेजरमेंट का यूनिट जो होता है वो होता है डिग्री। डिग्री है ना, हम बचपन से angle मेजरमेंट इसी पर्टिकुलर यूनिट में करते आए हैं। मतलब मुझे नहीं लगता है कि यहां पर कोई बच्चा कभी ये सोचता होगा कि angle मेजरमेंट की कोई और भी यूनिट होती होगी <laughs> है ना। हम हमेशा से ही डिग्री में ही अपने angle को रिपोर्ट करते आए हैं, ठीक है। सो angle बनाने के लिए मेरे ख्याल से सबसे बचपन में आपने यहाँ पर जो डिवाइस का इस्तेमाल किया होगा, है ना, जिसको हम प्रोट्रैक्टर बोलते हैं, ठीक है। इसकी मदद से आपने बहुत अलग अलग टाइप के एंगल्स ऑलरेडी बनाए हुए होंगे। यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि आप यहाँ पर जो है थर्टी डिग्री बना सकते हो, आपको बस सर्च करना होता है, है ना। अगर आपको यहाँ पे 30 डिग्री का angle बनाना है, ठीक है, तो आप क्या करते हो, एक हॉरिजॉन्टल लाइन पहले ड्रॉ कर लेते हो। याद आ रही है बचपन की चीजें, हम यहाँ पे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेंगे, फिर एक पॉइंट मार्क करेंगे, उस पॉइंट को यहां पर सेंटर में लेकर आप बेसिकली 30 डिग्री वाला जो आपका डायरेक्शन जा रहा है वहां पे एक एडिशनल पॉइंट प्लॉट करते हो, या जो डिवाइस है इसको हटा लेते हो और फिर कनेक्ट कर देते हो अपने इनिशियल पॉइंट और एंड पॉइंट को, ताकि आपको क्या मिल जाए, आपको यहां पर अपना जो है पूरा का पूरा 30 डिग्री वाला angle मिल जाए। ये प्रोसेस हम बचपन से करते आए हैं, ठीक है। तो इसमें तो किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। यहां पर अच्छी बात क्या है कि इस डिवाइस के अंदर आप 31 डिग्री भी मार्क कर सकते हो। 31 डिग्री अगर कोई बोलता है मार्क करने के लिए, आपको इसके आगे वाला जो यहां पर मार्किंग है उसका इस्तेमाल कर लेने से 31 डिग्री भी मार्क करते आता है। लेकिन मुझे बताओ कि क्या आप इस डिवाइस का इस्तेमाल करके 30.5 मार्क कर सकते हो क्या? 30.5 डिग्रीज क्या आप इस डिवाइस का इस्तेमाल करके मार्क कर सकते हो? नहीं कर सकते, क्योंकि इसका जो लीस्ट काउंट है वो 1 डिग्री है। 1 डिग्री से छोटा आप angle इस डिवाइस की मदद से एक्चुअली प्लॉट नहीं कर सकते हो, ठीक है। लेकिन क्या इससे कम angle हम कभी प्लॉट नहीं करना चाहेंगे? बिल्कुल करना चाहेंगे। अगर आपको यहां पर बहुत छोटा angle मेजरमेंट अगर चाहिए फॉर सम रीजन, पता नहीं क्यों आपको जरूरत पड़ रही है, लेकिन अगर जरूरत पड़ रही है तो हम यहां पे डेसिमल वाले एंगल्स भी प्लॉट करना चाहेंगे, ठीक है। और जैसे ही हमारी यहां पर रिक्वायरमेंट जो है वो डेसिमल वाले angle की आती है, हम यहां पर उसी का एक सब यूनिट क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जैसे कि मीटर्स तो हमारा लेंथ का यूनिट है ही है, लेकिन जैसे कि अगर मुझे इस पेन का अगर लेंथ निकालना है तो मीटर्स में बताऊंगा तो मेरे पास में बड़ा 0.00 करके कुछ तो आंसर आएगा, ठीक है। तो हमारे पास में जो आंसर आ रहा है वो अगर 0 पॉइंट समथिंग इस तरह से अगर बोलने की जरूरत पड़ रही है तो instead of calculating the length of this pen in metres हम क्या बोलते हैं कि हमने इसका लेंथ जो है सेंटीमीटर्स में बताने की कोशिश करना चाहिए। अगर इससे भी छोटा है, अगर मैं केवल ये जो व्हाइट वाला पोर्शन है इस पोर्शन का ही यहां पर जो है लेंथ बताना चाह रहा हूं, तो फिर मैं शायद मिलीमीटर्स में बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो we actually create sub units within a unit, ताकि हम यहां पर जो है अपना जो वैल्यू है, जो मैग्नीट्यूड है, उसको डेसिमल में ना बोल के एक जो है ठीक ठाक से इंटीजर के फॉर्मेट में या फिर एटलीस्ट कुछ सेंसिबल फॉर्मेट में अपना यहां पर जो है आंसर बता पाए, ठीक है। तो जैसे आप यहां पर स्मॉलर एंगल्स की बात करते हो, ठीक है, तो यार आपको पता हो पता होगा कि यार ये वन डिग्री तक तो जा ही रहा है, ठीक है, वन डिग्री तक तो हम इमेजिन तब भी कर लेते हैं, ठीक है। वन डिग्री अगर आपको प्लॉट करना है तो आप कैसे प्लॉट करोगे? आप यहां पर जो आपको जीरो के बाद में पहला मार्किंग दिखाई दे रहा है, अब पहले मार्किंग को यहां पे जो है डॉट की मदद से जो है कनेक्ट करोगे और आपको यहां पर वन डिग्री का angle प्लॉट करते आ जाएगा, ठीक है। लेकिन क्या इससे छोटा angle हम प्लॉट करना चाहेंगे कभी? हाँ, फॉर फॉर <laughs> अंडरस्टैंडिंग हम यहाँ पे करना चाह रहे होंगे। क्यों करना चाह रहे होंगे वो अभी हमारी समझ में नहीं आएगा, लेकिन हाँ, हम अगर करना चाहेंगे तो हम वहां पर अपनी जो है इससे डिग्री से छोटी वाली भी एक यूनिट चाह रहे होंगे, जैसे कि मीटर से छोटी यूनिट सेंटीमीटर, सेंटीमीटर से छोटी यूनिट हमें मिलीमीटर की भी रिक्वायरमेंट पड़ती है। वैसे हमें छोटे एंगल्स की भी मेजरमेंट की रिक्वायरमेंट अगर पड़ती है तो instead of measuring the angle in degrees हम इससे छोटे यूनिट्स भी क्रिएट करके बैठे हैं, जिनको हम मिनट्स और सेकंड्स कहते हैं, जिनको हम मिनट्स और सेकंड्स कहते हैं। लेकिन उसके लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि वो हम कैसे पहुंचे हैं वहां तक, ठीक है। अगर मुझे यहां पे सेंटीमीटर बोलना होता है तो मुझे पता है कि मीटर से सेंटीमीटर तक कैसे आया हूं, या फिर सेंटीमीटर से मैं अपने मिलीमीटर तक कैसे आया हूं, है ना। हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, हंड्रेड पोर्शंस में डिवाइड कर दिया वन मीटर को, हमने एक सेंटीमीटर को टेन पोर्शंस में डिवाइड कर दिया, मिलीमीटर आ गया, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमें जैसे पता होती हैं, वैसे हमें यहां पर पता होना चाहिए कि हम अगर एक डिग्री को भी ब्रेक कर रहे हैं तो कितने पार्ट्स में ब्रेक कर रहे हैं और उस एक पार्ट को हम क्या बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर आ जाओ सारे बच्चे, पहले हम सबसे बड़े वाले angle से स्टार्ट करते हैं। वन डिग्री का भी यहां पर जो है एक बार फिर से जो है अंडरस्टैंडिंग लेने की कोशिश करते हैं। हमारे पास में सबसे जो बढ़िया angle इनिशियली मौजूद होता है वो कौन सा होता है? राइट angle. सबसे ज्यादा हमें एक बेसिक angle पता होता है। दो परपेंडिकुलर लाइंस के बीच में जो angle होता है उसको हम 90 डिग्री angle बोलते हैं, ठीक है, मतलब उसको राइट angle बोलते हैं। और डिग्रीज के टर्म में अगर हम बोलना चाह रहे होते हैं तो उसको हम 90 डिग्रीज बोलते हैं, ठीक है। Now this in itself is very weird, this in itself is very weird कि हम यहां पे इस पर्टिकुलर angle को जो दो परपेंडिकुलर लाइंस के बीच में angle बन रहा है इसको 90 डिग्रीज क्यों बोल रहे हैं, इसको हमने 100 डिग्रीज क्यों नहीं बोला? क्योंकि अगर इसको हमने 100 डिग्रीज बोला होता तो शायद हमारे यहां पे कुछ कुछ कैलकुलेशंस ज्यादा आसान हो गई होती, लेकिन उसका हम कुछ कर नहीं सकते। अब यहां पर ये जो डिग्री का जो हमारे पास में मेजरमेंट का यूनिट है ये इतना फेमस हो चुका है कि हमारे दिमाग में ऑलरेडी चीजें बैठ चुकी हैं, ठीक है। अब हमारे लिए यहां पर जो है राइट angle मतलब 90 डिग्रीज दिमाग में ऑलरेडी बैठ चुका है, तो हम इसी को आगे इस्तेमाल करेंगे। But we can definitely ask such questions कि यार ये 90 डिग्री अननेसेसरी बोला इसने, इसको आपने 90 डिग्रीज बोला, इसका मतलब आपने किया क्या? आपने ये जो आपके पास में दो परपेंडिकुलर लाइंस के बीच में angle क्रिएट हुआ था, ये जो आपके पास में एक राइट angle क्रिएट हुआ था, आपने इस एक angle के 90 टुकड़े किए, आपने इस एक angle के 90 टुकड़े किए और उसमें से जो एक टुकड़ा है उसको आपने 1 डिग्री नाम दिया।
इसीलिए 90 टुकड़े मिलके क्या हो गए, 90 टुकड़े मिलके आपके यहां पे वन राइट angle कंप्लीट हो गया। इसलिए हमारे पास में जो इक्वेशन आ रही है वो कैसी है, 90 टुकड़े मतलब 90 डिग्रीज मिलके हमारे पास में एक राइट angle क्रिएट हो गया है। बढ़िया हो जाता अगर ये 100 टुकड़े कर देते तो। अगर क्रिएट ही कर रहा है कोई यूनिट है ना, तो अगर क्रिएट करते समय ये सब सोच लिया होता तो ज्यादा अच्छा होता शायद, ठीक है। लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ है, तो हमारा भी अब यहां पर जो है एक दिमाग में angle को लेके एक पर्टिकुलर जो है नंबर के साथ में angle एसोसिएट हो चुका है। अगर मैं 60 डिग्री बोलता हूं तो हमारे दिमाग में ऑलरेडी एक जो है angle बन चुका होता है, ठीक है। हम अगर 30 डिग्रीज बोलते हैं तो कोई एक angle बन चुका होता है, 90 डिग्रीज में एक angle बन चुका होता है, ठीक है। तो हम उसको चेंज तो नहीं करना चाहेंगे, लेकिन हाँ ये अगर पहले से किया होता तो ज्यादा अच्छा होता, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां पर जैसे अभी हमने जो स्टेप किया ना, हमने एक बहुत बड़ा angle लिया और उस बहुत बड़े angle के हमने बहुत सारे टुकड़े किए, ठीक है। बहुत सारे टुकड़े मतलब एक angle, दूसरा angle, तीसरा angle, चौथा angle, पांचवा angle, छठा angle, ऐसे करते करते हमने 90 पोर्शंस में अपने angle को ब्रेक किया और उसमें से जो एक सबसे छोटा पोर्शन बना उसको हमने 1 डिग्री बोला। अब उसमें से भी हमने क्या किया, एक बहुत छोटे पोर्शन को उठा लिया, उसमें से एक 1 डिग्री को उठा लिया और उसके बाद में हमने क्या किया, उसके 60 डिविजन्स किए। जो ऑलरेडी इतना छोटा है उसके हमने 60 डिविजन्स किए और उसमें से जो एक टुकड़ा आया, उन 60 डिविजन्स में से जो एक टुकड़ा आया उसको हमने बोला है 1 मिनट, उसको हमने बोला है 1 मिनट। और इसीलिए 60 टुकड़े मिलके क्या बनाएंगे, 60 टुकड़े मिलके आपका 1 डिग्री बनाएंगे, ठीक है। क्योंकि हमने 1 डिग्री को ही 60 पोर्शंस में ब्रेक किया है और उसमें से जो एक टुकड़ा आया है उसको हमने 1 मिनट बोला है, ठीक है। तो ये तो बहुत ही छोटा हो गया angle, लेकिन फिर किसको जरूरत पड़ेगी इससे भी छोटा angle मैं यहां पे क्रिएट करता हूं, तो उसने क्या किया, जो ऑलरेडी आपका 1 मिनट था उसके भी 60 टुकड़े किए, उसके भी 60 टुकड़े किए और उसमें से जो एक टुकड़ा आया उसको बोला 1 सेकेंड। और ऐसे 60 सेकेंड्स मिलके फिर क्या हो गया, ऐसे 60 सेकेंड्स, 60 टुकड़े मिलके आपका 1 मिनट क्रिएट हुआ, ठीक है। तो अगर आप यहां पे नीचे से पढ़ना चाहते हो नीचे से पढ़ लो, ऊपर से पढ़ना चाहते हो ऊपर से पढ़ लो। आपके उसमें सबसे छोटा अभी यहां पर जो है angle मेजरमेंट का जो आ, सब यूनिट क्रिएट हुआ है वो क्या है, सेकंड्स, ठीक है। एक सेकंड मतलब बहुत ही छोटा है। जब आप ऐसे 60 सेकंड्स इकट्ठा करते हो तो आपके उसमें एक मिनट वाला angle क्रिएट होता है। वो एक मिनट जितना क्रिएट हुआ है वैसे अगर आप 60 साथ में लगा देते हो तो आपके उसमें 1 डिग्री क्रिएट होता है, जो यहां पर आपको नजर आ रहा है बहुत ही छोटा सा, ठीक है। और ऐसे जो एक डिग्री आपको मिला है ऐसे 90 आप मिला देते हो तो आपके उसमें एक पूरा राइट angle क्रिएट होता है, ठीक है। This is how we are now going to discuss our angles. हम अपने एंगल्स को degrees, minutes and radians, sorry degrees, minutes and seconds में यहां पे अब बोल सकते हैं। जैसे कि हम अपने डिस्टेंस को किलोमीटर्स, मीटर्स एंड सेंटीमीटर्स में बोल सकते हैं। किलोमीटर्स, मीटर्स एंड सेंटीमीटर्स में हम जैसे अपने डिस्टेंस को बोल सकते हैं, वैसे angle को हम यहां पे अगर बोलना चाहते हैं so degrees, minutes and seconds में हम अपने angle को बोलेंगे। ये वाला पॉइंट समझ में आया सर बच्चों को? थोड़ा सा लेकिन अच्छा नहीं लगा ये।
मतलब ये समझ में आती है कि यार इन्होंने जो है 60 जो सोचा, शायद एक्चुअली इन्होंने कैसे सोचा, जैसे टाइम का डिस्कशन हुआ करता है वैसे ही सोचा शायद इन्होंने, और इसलिए इसका नाम भी इन्होंने क्या रखा है, मिनट्स और सेकंड्स ही रखा है। मतलब इनकी सोच पता चलती है यहां से कि यहां पे 60 लेने का रीजन क्या है, वो यहां से पता चलता है। इन्होंने सोचा कि यार एक घंटे को जैसे हम डिवाइड करते हैं ना 60 मिनट्स, और फिर एक मिनट को डिवाइड करते हैं 60 सेकंड्स, वैसे ही angle को भी कर देते हैं, ठीक है। इन्होंने यहां पर इस तरह से इस चीज को सोचा है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे हमें कुछ कुछ जो है अब चीजें जो है बताते आनी चाहिए, है ना। यहां तक जो हमने ज्ञान ले लिया है इसको एक बार इस्तेमाल भी करके देखते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई देता है 90 मिनट्स, तो क्या आप 90 मिनट्स को डिग्रीज में चेंज करके बता सकते हो? 90 मिनट मतलब टाइम वाला नहीं, 90 मिनट्स मतलब अभी जो हमने यहां पर डिग्री मिनट्स और सेकंड्स वाला डिस्कशन किया है वो वाला मिनट। तो आपके पास में अगर कोई कहता है कि angle का वैल्यू 90 मिनट्स है, तो अभी एकदम से आपको रिलेट करते नहीं आएगा, एकदम से आपको रिलेट करते नहीं आएगा, क्योंकि अभी अभी आपने सीखा है, ठीक है। तो हम चाह रहे हैं कि यार ये जो 90 मिनट्स है ना, इसको आप डिग्रीज में बताओ कितना है, तो कैसे करेंगे? हमारे पास यहां पे जो कन्वर्जन का रिलेशन है वो ऑलरेडी दिमाग में आ चुका है, ठीक है। क्या आ चुका है कि 60 मिनट्स जो होते हैं ना, अच्छा यहां पर एक नोटेशन भी समझ ले सारे बच्चे, हमारे पास में जो मिनट का नोटेशन है वो एक ऐसा डैश है, मिनट्स का जो नोटेशन है वो एक एक सिंगल डैश है, तो 60 के ऊपर डैश लगाए मतलब हम उसको पढ़ेंगे कैसे, 60 मिनट्स, ठीक है। अगर आप सेकंड्स का नोटेशन देख रहे हो तो आपके इसमें दो डैश हैं, आपके इसमें ऐसा मतलब 60 के ऊपर दो डैश अगर लगे हो तो आप उसको क्या पढ़ोगे, 60 सेकंड्स, ठीक है। इसको पढ़ेंगे 60 मिनट्स। जैसे कि यहां पे गोला लगा देते हैं तो हम इसको अपने आप ही पढ़ लेते हैं 90 डिग्रीज, ठीक है। ऑलराइट, तो ये नोटेशन हमारे पास में ऑलरेडी है, डिग्रीज का नोटेशन तो ऑलरेडी बच्चों को पता है, यहाँ पे हम ऐसा पावर में ऐसा गोला बनाते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहां पे अभी जानते हो कि 60 मिनट्स जो है वो आपका 1 डिग्री के बराबर है, तो आप अगर यहां पे निकालना चाहते हो कि 90 मिनट्स कितना होना चाहिए, तो हम यहां पे सिंपल यूनिटरी मेथड लगा सकते हैं, ठीक है। 90 ऊपर जाएगा, 60 नीचे आएगा, ये करते आता है सारे बच्चों को, ठीक है। यहां पर आपका अगर 60 मिनट्स 1 डिग्री के बराबर है तो 90 मिनट्स कितने डिग्री के बराबर होना चाहिए कैलकुलेट करने के लिए, 1 डिग्री के अंदर मल्टीप्लिकेशन में जाएगा 90 और नीचे आ जाएगा आपका इसमें 60, ठीक है। तो ये बनेगा कितना आपका 1.5 डिग्री के बराबर। एक बार चेक कर ले सारे बच्चे, कितना बनेगा ये 1.5 डिग्रीज के बराबर। ये बोल के तब भी हमें थोड़ा सा ज्यादा बेटर आइडिया लग रहा है, अच्छा 1.5 डिग्री की बात चल रही है, 90, 90 मिनट्स थोड़ा सा अजीब लग रहा था, पॉइंट समझ में आ रहा है, 90 मिनट्स पहले थोड़ा सा अजीब लग रहा था, लेकिन हाँ 1.5 degree we can relate, we can relate कि हाँ ये वैल्यू कितनी होनी चाहिए, बहुत ही छोटा angle होना चाहिए, है ना, some angle between 1 degree and 2 degree, alright. But यहां पे अगर कोई ऐसा सवाल पूछेगा तो हम इसको कैसे आंसर करेंगे? अगर हम यहां पे 30.540, 30.540, ठीक है, अगर आपको इतने डिग्री दे दिए जाएं, है ना, यहां पर डिग्री होना चाहिए, यहां पर जीरो की जगह मेरे ख्याल से ऐसा कर लेते हैं, ये जीरो तो वैसे भी मतलब का नहीं है ना कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ये पावर में होना चाहिए था, ठीक है। अगर आपको कोई देता है thirty point, thirty point five four degrees, तो क्या आप इसको चेंज करके बता सकते हो in degrees, minutes and seconds? ये मैं कैसी बात कर रहा हूं? मैं आपको अगर यहां पे पूछता हूं कि आप यहां पे 1.5 किलोमीटर, 1.5 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करो, तो instead of that I can also say कि आप 1 किलोमीटर एंड 500 मीटर्स ट्रैवल करो। दोनों में सेम बात है, लेकिन एक को हमने ओनली किलोमीटर में बोला विच इज 1.5 किलोमीटर्स, ठीक है, और दूसरे के केस में हमने यहाँ पे किलोमीटर्स और मीटर्स दोनों का इस्तेमाल करके अपने डिस्टेंस को रिप्रेजेंट किया। वैसे ही आपके इसमें ऑलरेडी angle डिग्रीज में मौजूद है, लेकिन डेसिमल में मौजूद है। हम चाह रहे हैं कि हम इस डेसिमल के रिप्रेजेंटेशन को ना एडॉप्ट करके अपने आंसर को स्मॉलर यूनिट्स को इन्वॉल्व करके रिप्रेजेंट करें। अपने डिग्रीज की जगह डिग्रीज का भी इस्तेमाल कर लें, मिनट्स का भी इस्तेमाल कर लें और सेकंड्स का भी इस्तेमाल कर लें। तो हम इसको रिड्यूस डाउन कैसे करेंगे, हम ये सोचना चाह रहे हैं। तो यहां पर आप बताओ कि आपके इसमें ऑलरेडी 30.54 अगर डिग्रीज अवेलेबल है, आपके इसमें अगर 30.54 डिग्रीज अवेलेबल है, मतलब कंप्लीट डिग्रीज तो आपके इसमें वैसे भी है, 30 डिग्रीज तो आपके इसमें वैसे भी कंप्लीट है। इनकम्प्लीट क्या है उसको अलग कर लेते हैं। आपके पास में यहां पे अलग से 0.54 डिग्रीज हैं। What I can do is, हमारे पास में यहां पे एक डिग्री से कम हो गया ना ये वैल्यू, एक डिग्री से कम हो गया तो हम इसको चाहेंगे कि हम इसको मिनट में रिप्रेजेंट करें। तो डिग्री से मिनट में जाने का हमारा कन्वर्जन क्या है, डिग्री से मिनट में जाने का हमारा कन्वर्जन क्या है, ठीक है। अगर एक डिग्री होता है तो 60 मिनट्स के बराबर होता है। तो अगर आपके पास में इतने डिग्रीज हैं तो आप इसको मिनट्स में कैसे चेंज करोगे? मिनट्स में चेंज करने के लिए आप यहां पर केवल उसके अंदर 60 मल्टीप्लाई कर लो। So instead of degrees now you can say कि इतने आपके पास में मिनट्स हैं, ठीक है। And if you do this, आपके इसमें क्या क्रिएट होता है, आपके इसमें यहां पे 30 के साथ में अलग से जीरो मतलब 5.4 हो जाएगा, यहां पर 4 होगा, 32 होगा, ठीक है। सो 32.4 है मेरे ख्याल से, एक बार चेक कर लें सारे बच्चे। हमारे पास में 32.4 मिनट्स आए हैं, लेकिन ये भी अब डेसिमल में आए हैं। जैसे कि डिग्रीज हमारे डेसिमल में थी तो हमने यहां पर उसके लोअर जो है यूनिट पे जाने की कोशिश करी, वैसे ही हमारे पास में मिनट अगर डेसिमल में है तो कंप्लीट मिनट्स कितने हैं वो तो अलग कर लेते हैं, ठीक है। हमारे पास में 30 डिग्रीज हैं एंड 32 मिनट्स हैं, ठीक है। लेकिन इससे छोटा आपके पास में जो मिनट बचा है दैट इज 0.4 मिनट्स। अब क्योंकि ये मिनट एक जो है 0 पॉइंट समथिंग वाली आपकी क्वांटिटी है, हम इसको भी चेंज करना चाहेंगे इन सेकंड्स, ठीक है। तो फिर से आपका कन्वर्जन फैक्टर एक बार देख लें सारे बच्चे, एक मिनट जो है वो 60 सेकंड्स के बराबर है, तो फिर इतने मिनट्स कितने सेकंड्स के बराबर होंगे अगर आपको ये निकालना है तो आप इसके अंदर 60 मल्टीप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सो कितना हो जाएगा 30 डिग्रीज, 32 मिनट्स एंड 0.4 इंटू 60 इतने सेकंड्स। तो यहां पे दो डैश हमने लगा दी, यहां तक बात समझ में आई। तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका ओवरऑल 30 डिग्रीज। क्या इस बार हमारे पास में प्योर इंटीजर आएगा क्या, एक बार चेक करना सारे बच्चे। ये हो जाएगा आपके पास में 0 हटा दो 24 आएगा, 24 सेकंड्स। सक्सेसफुली हमारे पास में अभी यहां पर क्या हो गया है, डिग्रीज, मिनट्स एंड सेकंड्स में कंप्लीट आंसर रिप्रेजेंट हमें करते आ गया है। So instead of saying this, We can also say this instead of saying that, we can also say this. लेकिन, लेकिन फिर से सोचो, क्योंकि आप लोगों को ज्यादा करके डिग्री में ही अभी तक जो है काम करने की जरूरत पड़ी है, इसलिए you will feel much more comfortable in saying this rather than this answer. ठीक है, यहां पर जो है मिनट्स और सेकंड्स में बोलने की जगह आप यहां पे 30.54 बोलना ज्यादा प्रीफर करोगे। ठीक है, तो ये यहां पे अब दिक्कत हो गई है, हमारा जो ब्रेन है वो ऑलरेडी अट्यून्ड है अपने angle को डिग्रीज में देखने के लिए, क्योंकि हम छठी क्लास से पढ़ते आए हैं एंगल्स। मेरे ख्याल से ये जो हमारे पास में फिगर होता है ना, ये वाला, ये हम सबसे पहले शायद छठी क्लास में देखते हैं कि हाँ यार ये दो लाइंस के बीच में जो angle बन रहा है, इसको दो लाइन के बीच में जो है इसको angle बोलते हैं। <laughs> ठीक है, ऑलराइट, सो हमें पता है कि यार यहाँ पे डिग्रीज में हम कैसे अपने एंगल्स बनाते हैं, है ना, कितना angle यहाँ पर बोला जाता है। तो अब प्रॉब्लम क्या है कि हमें यहाँ पे नए जो है अपने यूनिट्स भी पढ़ने हैं, नए यूनिट्स भी पढ़ने हैं, क्योंकि अभी जब हम यहाँ पे डिस्कशन कर रहे थे ना, तो थोड़ा सा एक डिस्कशन में बात आई थी कि यार अगर आपके पास में एक स्टैंडर्ड angle था, एक स्टैंडर्ड angle था आपके पास में which was angle between two perpendicular lines, और आपको ही अगर यहाँ पे यूनिट क्रिएट करनी थी तो आपने 90 डिविजन्स क्यों किए, 100 डिविजन्स कर लेते। 100 डिविजन्स अगर करते तो हमारे पास में यहाँ पे कन्वर्जन फैक्टर थोड़े आसान आते। उसके बाद में आपके पास में अगर यहाँ पे एक डिग्री क्रिएट होती, जो भी आपकी एक डिग्री थी उसको आपने 60 में क्यों डिवाइड किया? अगर अब आपको डिवाइड करना ही था तो आप फिर से 100 पार्ट्स में डिवाइड कर लेते ना इसको। अगर 100 पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं तो फिर से हमारे यहाँ पे कैलकुलेशन कितना आसान हो गया होता। सोचो, अगर 1 degree is equal to 100 minutes अगर होता और 1 मिनट अगर 100 सेकंड्स होता तो ये कन्वर्जन देखो कितना जल्दी हो जाता हमारा। आपको यहां पे 60 मल्टीप्लाई करने की जगह 100 मल्टीप्लाई करने के लिए बोलता मैं, और वैसे ही यहां पर फिर से 60 मल्टीप्लाई करने की जगह 100 मल्टीप्लाई करने के लिए बोलता। तो यहां पे 100 मल्टीप्लीकेशन करना ज्यादा आसान है ना, 100 से मल्टीप्लाई डिवाइड करना आसान है। सो, इसलिए हमारे पास में एक और थॉट आया है, ठीक है, let us first understand this idea, जहां पे हम बोल रहे हैं कि यार ये डिग्रीज वाला मेजर जो है इतना अच्छा नहीं है, why not change the idea a bit. हमारे पास में ऑलरेडी एक राइट angle है, है ना, हमारे पास में एक नया यूनिट आया है, नया यूनिट आया है जिसका नाम हम क्या दे रहे हैं, ग्रेड नाम दे रहे हैं, ठीक है। काफी अच्छा थॉट है इसके अंदर, काफी अच्छा थॉट है। ये क्या बोलना चाह रहा है, ये बोलना चाह रहा है कि हमारे पास में जो एक राइट angle था ना, आपने उसको डिग्रीज क्रिएट करने के लिए आपने उसके 90 इक्वल पोर्शंस किए थे, 90 इक्वल पोर्शंस किए थे, क्यों ना हम उसके 100 इक्वल पार्ट्स कर दें, 100 इक्वल पोर्शंस कर दें, क्योंकि अगर मुझे डिफाइन ही करना है तो कुछ अच्छा डिफाइन करते हैं ना, तो वो यहां पे बेसिकली किया गया है, ठीक है। ये जो ग्रेड मेजर है आपका, इसके अंदर यही एक्चुअली बात ध्यान रखी गई है। स्टार्टिंग पॉइंट तो आपने यहाँ पे राइट angle ही लिया है, राइट angle क्योंकि बहुत अच्छा angle है, बहुत जगह हमें दिखाई भी देता है। इनफैक्ट trigonometry भी जो हम यहाँ पे पढ़ना स्टार्ट करें वो राइट एंगल ट्रायंगल की मदद से हमने पढ़ना स्टार्ट की है, ठीक है। तो right angle is a very good angle, उसको बेस मान के यहां पर ग्रेड मेजर में हम क्या करते हैं कि उस एक angle को जिसका नाम अभी तक 90 डिग्रीज था, उसको भी हम बोल रहे हैं कि हमने 100 पार्ट्स कर दिए ना, ग्रेड मेजर के अंदर हमने 100 पार्ट्स कर दिए, तो बेसिकली अब 100 पार्ट्स मिलके कितना होगा, 1 राइट angle क्रिएट होगा, क्योंकि हमने यही उल्टा काम किया है, हमने इस स्टैंडर्ड angle को 100 टुकड़ों में ब्रेक कर दिया। तो ऐसे 100 टुकड़े मिलके आपको क्या देंगे, 100 ग्रेड मिलके आपको अब यहां पे 1 राइट angle देगा। So that is why this equation, that is why this equation. फिर इसके बाद में हमारे पास में ये जो एक ग्रेड आया है ना, ये जो हमारे पास में एक ग्रेड आया है, इस एक ग्रेड के भी हमने यहां पे 100 पार्ट्स ही किए। पिछली बार हमने 60 पार्ट्स किए थे, इस बार हमने 100 पार्ट्स किए। लेकिन यहां पे सोच पा रहे हो कि ये जो ग्रेड मेजर बनाने वाला पर्सन है वो काफी कुछ ऑलरेडी अफेक्टेड है डिग्री से, क्योंकि उसने यहां पे नाम चेंज नहीं किए, ना ही उसने यहां पे बेस राइट angle को चेंज किया, ना ही उसने यहां पे नाम चेंज किया। ठीक है, उसने क्या बोला कि मैंने जो यहां पे ग्रेड डिफाइन किया है, कैसे डिफाइन किया है, एक राइट angle को 100 टुकड़ों में ब्रेक करके उसने एक ग्रेड डिफाइन किया है। ठीक है, तो मैंने जो यहां पे ग्रेड डिफाइन किया है मैं उसके 100 टुकड़े करूंगा और उसमें से जो एक टुकड़ा आएगा उसको मैं 1 मिनट बोलूंगा। कुछ और बोल लेता यार, डिग्री को ग्रेड बोला है तो मिनट को भी कुछ और बोल लेता, सेकंड को भी कुछ और बोल लेता, कंफ्यूजन नहीं होता थोड़ा। लेकिन अब उसने बोल दिया तो हम कुछ कर नहीं सकते। ठीक है, ऑलराइट। तो यहां पे उसने क्या बोला कि एक ग्रेड जो मैंने क्रिएट किया है by dividing right angle into 100 parts, मैंने उसको भी एक ग्रेड को 100 पोर्शंस में डिवाइड किया और उसमें से जो एक पोर्शन आया है उसको मैंने 1 मिनट बोला है, इसलिए 100 मिनट्स मिलके अब 1 ग्रेड बने हैं। और फिर जो एक मिनट आया था ना, 100 टुकड़ों में करने के बाद में जो एक मिनट आया था उसके भी 100 टुकड़े किए, उसमें से जो एक टुकड़ा आया उसको हमने क्या बोला है, 1 सेकेंड। और इसीलिए 100 सेकेंड्स मिलके क्या क्रिएट करेगा, आपका 1 मिनट क्रिएट करेगा। लेकिन ये जो मिनट्स और सेकेंड्स हैं और इसके पहले जो हमने मिनट्स और सेकेंड्स पढ़े हैं वो दोनों अलग-अलग हैं मेजर वाइज। ग्रेड सिस्टम के अंदर जो 1 सेकेंड का मतलब है और डिग्री मेजर के अंदर जो आपका 1 सेकेंड का मतलब है, दोनों अलग-अलग हैं, इसलिए कंफ्यूजन लेने की जरूरत नहीं है, ज्यादा कंफ्यूज मत हो जाना। बात समझ में आ रही है सारे बच्चों को? ऑलराइट, हाँ जी। तो ये, ये बेसिकली एक नया सिस्टम है जिसमें आपको काम करना है। अगर आपको इस सिस्टम में काम करना है तो बताओ कि क्या आप कंफर्टेबल फील करोगे? ये जो हम यहां पे प्रॉब्लम बता रहे थे डिग्री मेजर के अंदर, वो यहां पे रेक्टिफाई कर दी गई है। एक राइट angle को 90 में ब्रेक करने की जगह 100 में ब्रेक किया, फिर एक आपको जो डिग्री था उसको आपने 60 में ब्रेक किया था, उसकी जगह एक ग्रेड को यहां पे 100 में ब्रेक किया, और फिर यहां पर जो आपको मिनट आया था उसको भी आपने 60 की जगह 100 में ब्रेक किया। तो कैलकुलेशन तो हमारी काफी आसान हो जाएगी, लेकिन इस चक्कर में होगा क्या, हमारे पास में अब जो एंगल्स बनेंगे वो एकदम ही अलग-अलग से बनेंगे। जैसे कि अगर मैं यहां पर आपको बोलूं, ठीक है, कि आप यहां पर जो है क्या मुझे बता सकते हो कि 90, 90, ग्रेड्स मतलब कितना हो जाएगा?
90 ग्रेड्स मतलब कितना हो जाएगा? अब 90 ग्रेड सुन के हमें ऐसा लगता है कि राइट angle तो नहीं हो जाएगा, लेकिन नहीं होगा। 90 डिग्रीज होता है राइट angle. 90 ग्रेड एक्चुअली जो होगा वो राइट angle से कम होगा। 90 ग्रेड जो होगा वो राइट angle से कम होगा, क्योंकि 100 ग्रेड मिलके एक राइट angle क्रिएट करता है, ठीक है। तो हमें यहां पर जो है अभी angle वाली जो फील ऑलरेडी डिग्री के अंदर है वही अब ग्रेड के अंदर भी लानी पड़ेगी by actually studying the interconversion. हम कभी भी अगर अनकंफर्टेबल फील करेंगे हम कन्वर्ट कर लेंगे अपने वैल्यू को वापस ग्रेड से डिग्री में। बात समझ में आ रही है? क्योंकि हमें बचपन से डिग्री देखने की आदत है, ठीक है। ऑलराइट, सो यहां पे इंटर कन्वर्जन होगा कैसे? इंटर कन्वर्जन आपका बड़ा आसान है इस केस में, क्योंकि डिग्री और ग्रेड दोनों के ही जो यहां पे बेस है वो राइट angle है, ठीक है। तो आपने क्या बोल के रखा है कि एक राइट angle जो है, एक राइट angle जो है वो 90 डिग्रीज होता है और वो 100 ग्रेड भी होता है। अच्छा, ग्रेड के लिए हमने यहां पर क्या डिसाइड किया है कि हम यहां पे पावर में जी लिखेंगे, ठीक है, 100 ग्रेड हो जाएगा वो। लेकिन मिनट और यहां पे सेकंड्स का हमने यहां पे चेंज नहीं किया है। एक डैश मतलब मिनट और दो डैश मतलब सेकंड्स, इसमें हमने चेंजेस नहीं किए। ऑलराइट, तो ये जो हमारा रिलेशन है ना कि एक राइट angle 90 डिग्रीज भी है और एक राइट angle आपका 100 ग्रेड भी है, ये एक्चुअली मैनेज करेगा, है ना। ये एक्चुअली हमें इंटर कन्वर्जन के लिए एक नया फैक्टर निकाल के देने वाला है। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आपके पास में अगर कन्वर्ट करना है डिग्रीज और ग्रेड को, तो क्या आप बता सकते हो इस रिलेशन का इस्तेमाल करके कि 1 डिग्री मतलब कितना ग्रेड होना चाहिए? अगर 90 डिग्री ऑलरेडी 100 ग्रेड के बराबर है तो इक्वेशन के दोनों साइड अगर मैं 90 से डिवाइड कर दूं तो लेफ्ट हैंड साइड में 1 डिग्री बनेगा, लेकिन राइट हैंड साइड में क्या बनेगा 90 से डिवाइड करके 10/9, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि आपका 1 डिग्री 10/9 ग्रेड के बराबर है। अगर 1 डिग्री 10/9 ग्रेड के बराबर है तो अगर कोई आपसे पूछता है कि x डिग्रीज कितने ग्रेड के बराबर है, तो आप क्या करोगे, ये जो कन्वर्ट कन्वर्जन फैक्टर है ये मल्टीप्लाई कर देना x के अंदर, ठीक है। देखो एक बार फिर से सारे बच्चे, हमारे पास में एक डिग्री का वैल्यू जो है यूजिंग दिस इक्वेशन, क्या किया हमने यहाँ पे 90 से डिवाइड किया दोनों साइड, और कुछ नहीं किया। हमारे पास में एक डिग्री का वैल्यू अगर 10/9 ग्रेड आया है तो x डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, x into ten upon nine grade, ठीक है। और अगर आपको रिवर्स में कन्वर्जन जरूरत पड़ती है, आपको अगर ग्रेड को चेंज करने की जरूरत पड़ती है इन डिग्रीज, तो क्या करेंगे? उस केस में हम वन ग्रेड की वैल्यू पहले निकालने की कोशिश करेंगे, इन विच केस मैं इक्वेशन को दोनों साइड 100 से डिवाइड करने की कोशिश करूंगा। अगर मैं इक्वेशन को इस साइड 100 से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास में वन ग्रेड आएगा, लेकिन इस साइड अगर मैं डिवाइड करूंगा तो मेरे पास में नाइन अपॉन टेन डिग्रीज आएगा। मतलब आपका एक ग्रेड जो है वो नाइन अपॉन टेन डिग्रीज के बराबर है। तो इसका मतलब आपको अगर जरूरत पड़ती है x ग्रेड्स को कन्वर्ट करने की, तो आप यहां पे इसकी मदद से क्या बोलोगे, x ग्रेड कितने डिग्रीज के बराबर हो जाएगा, x into nine upon ten grade के बराबर हो जाएगा, सॉरी डिग्रीज के बराबर हो जाएगा, है ना। हमें अगर ग्रेड से डिग्री में चेंज करने की जरूरत पड़ती है तो हम बेसिकली इस तरीके से वर्कआउट कर सकते हैं।
Alright, let us try to apply this. यहां पर मेरा जो मेन uh, आइडिया है वो यह है कि हम ग्रेड को भी थोड़ा सा, थोड़ा सा ही सही एक्सेप्ट तो करें। यहां पर एक नया मेजर है, नए मेजर को हम यहां पे बेसिकली थोड़ा सा एक्सेप्ट करना चाह रहे हैं, बहुत ज्यादा नहीं तो भी, है ना। आ, तो एक्सेप्टेंस कब आएगा? जब हमें ये पता होगा कि यार ये जो पुराना वाला थॉट है ना उसमें कन्वर्ट हो सकता है, ठीक है। So let us try to do this first. Express 81 degrees in grade measure. क्या आप 81 डिग्रीज को ग्रेड में चेंज करके बता सकते हो कितना होगा? ठीक है, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, 81 को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे? अगर आपको x degrees को चेंज करना है ग्रेड में तो आप इसको 10 अपॉन नाइन से मल्टीप्लाई करोगे, 10 अपॉन नाइन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये इतना ग्रेड बन जाएगा, ठीक है। तो अगर आप यहां से कैंसिल करते हो तो 9 आता है और ये हो जाएगा आपका 90 ग्रेड्स के बराबर, ठीक है। This is where we feel a bit uncomfortable. 90 क्योंकि हमारे दिमाग में जैसे ही आता था तो एक राइट angle हमारे दिमाग में आता है, लेकिन 90 ग्रेड मतलब राइट angle नहीं है। 90 ग्रेड एक्चुअली आपका 81 डिग्रीज के बराबर है। It is a bit less than a right angle, ठीक है। तो यहां पर हर हर बार ये दिक्कत आएगी। हमारे दिमाग में ऑलरेडी 30 डिग्री का एक आइडिया है, हमारे दिमाग में 45 डिग्री का एक आइडिया है कि एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के बिल्कुल बीच में से जाने वाली जो लाइन है वो 45 डिग्रीज क्रिएट करती है। लेकिन यही बात अगर मैं बोलना चाहूंगा इन टर्म्स ऑफ ग्रेड तो वो मैग्नीट्यूड वाइज 45 नहीं आने वाला है, वो कुछ और आने वाला है, ठीक है। वो कितना आएगा, 45 जो आपका डिग्री है वो कितना आएगा, 45 डिग्री अगर यहां पे लिखा हुआ होता तो आप यहां पे कैंसिल करके उसको 50 ग्रेड बोलते हैं। सो, ये आपको बेसिकली जो है थोड़ा सा एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि यहाँ पे आप वैल्यूज अलग होंगे अगर आप ग्रेड वाले क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो। बट गुड थिंग is ज्यादा क्वेश्चन आपको ग्रेड वाले सॉल्व करने की जरूरत पड़ेगी नहीं, because जैसे कि हम यहाँ पे थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं इन नंबर्स को देखकर, वैसे ही बाकी सबने भी इसको जो है जो है ऑलमोस्ट डिस्कार्ड कर ही दिया है। इस मेजरमेंट वाले यूनिट को हमने ऑलमोस्ट डिस्कार्ड कर दिया है, लेकिन तब भी यहां पर जो है पता होना चाहिए, इसलिए हमने इसका डिस्कशन यहां पे किया है। आ, लेकिन एक इंटरेस्टिंग सवाल और करते हैं before we actually discard it all together from our discussion. एक सिंपल सा क्वेश्चन और मुझे करके बताओ कि in a right angle triangle ABC, right angle at B, angle A in degrees and angle C in grades are numerically equal. तो आपका angle ए का वैल्यू कितना होना चाहिए? ये वाले क्वेश्चन को आंसर करते हैं। उसके बाद में हमने जो यहाँ पर डिस्कशन किया है, हमने जो यहाँ पर एक नया यूनिट डिस्कस किया है जिसका हमने ग्रेड मेजर नाम दिया है, उसको हम जो है थोड़ा सा साइड में करेंगे और जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो बहुत ज्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट यूनिट है, उसका डिस्कशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Sorry to take up the time that we discussed grade measure, है ना। ग्रेड मेजर यहाँ पर जो है डिस्कस तो हर साल करना पड़ता है, uh, लेकिन उसका यूज एज सच बहुत ज्यादा नहीं है। This is just to just to help us understand कि लोगों ने बेसिकली वो जो प्रॉब्लम थी ग्रेड डिग्री के अंदर जो प्रॉब्लम थी कि यार 90 क्यों है, 60 क्यों है, 60 क्यों है, उसको रेक्टिफाई करने की कोशिश की है। ऐसा नहीं है कि कोशिश नहीं की।
लेकिन जैसे हमारे दिमाग में डिग्री चढ़ चुका है वैसे बाकी सबके दिमाग में डिग्री चढ़ चुका है, इसलिए ग्रेड मेजर को उतना इंपॉर्टेंस नहीं मिल पाया, ठीक है। Otherwise calculation point of view से grade is very good, calculation point of view से ग्रेड इज रियली वेरी गुड, ठीक है। ऑलराइट, बहुत ही बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये, काफी अच्छा क्वेश्चन है। In a right angle triangle ABC, in a right angle triangle ABC, angle A right angle at B, ठीक है, तो यहां पे एबीसी ऐसा कुछ फिगर बनना चाहिए हमारा। Angle ए इन डिग्रीज है ना, कितना डिग्रीज है, मान लेते हैं एक्स डिग्रीज है, and angle C in grades are numerically equal. तो यहां पर आपका angle तो शायद अलग है, लेकिन आप ग्रेड में जब बोलते हो इस angle को तो वो एक्स ग्रेड हो जाता है। समझ रहे हो इस बात को? जैसे कि इसके पिछले वाले क्वेश्चन में अगर मैं बोलना चाहूं, ठीक है, तो आपका नाइंटी ग्रेड और 90 डिग्रीज एक्चुअली अलग अलग है, लेकिन 90 ग्रेड और 90 डिग्रीज में जो न्यूमेरिक वैल्यू है 90 वो सेम है, ठीक है। तो ऐसे कुछ आपका सवाल है कि अगर आप यहां पर एक angle को अगर डिग्रीज में बोलते हो और दूसरे angle को अगर आप ग्रेड में बोलते हो तो आपको लगता है कि ये दोनों सेम मैग्नीट्यूड वाले आपके वैल्यूज हैं। मैग्नीट्यूड मतलब न्यूमेरिकली यहां पर जो लिखा हुआ है वो एक्स ही लिखा हुआ है। तो इन दैट केस आपको यहां पर angle ए अभी यहां पर फाइंड करके बताना है, ऑब्वियसली डिग्रीज में फाइंड करके बताएंगे। तो यहां पे स्टार्ट करने का हमारा आइडिया क्या होना चाहिए कि क्योंकि हम ऑलरेडी यहां पे राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर हैं तो हमें यहां पर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी पता है कि यहां पे तीनों एंगल्स का सम 180 हो जाता है। एक angle ऑलरेडी आपका 90 बन चुका है तो बाकी दोनों का सम भी कितना हो जाएगा, बाकी दोनों का सम भी आपका 90 डिग्रीज हो जाना चाहिए। तो पहला वाला angle ए तो ऑलरेडी डिग्रीज में है, लेकिन दूसरा वाला ग्रेड में है और ये ऐड करके 90 डिग्रीज आना चाहिए। तो इस इक्वेशन में है ना थोड़ी सी खराबी है। इस इक्वेशन में खराबी क्या है कि यार ये ग्रेड कहां से आ गया, इसको भी चेंज करो। इसको हम चेंज करेंगे तो हमें यहां पे ग्रेड को चेंज करना है किसके अंदर, ग्रेड को चेंज करना है डिग्रीज में, ठीक है। तो ग्रेड को डिग्रीज में चेंज करने के लिए हम करते क्या है, ग्रेड को अगर आपको डिग्रीज में चेंज करना है तो आप नाइन बाई टेन मल्टीप्लाई करते हो, ठीक है। नाइन बाई टेन मल्टीप्लाई इसके अंदर मुझे करना पड़ेगा। और अब ये पूरा का पूरा इक्वेशन हमारा क्योंकि डिग्रीज में चेंज हो चुका है, सो हम यहां पे अब इस सवाल को एक्चुअली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। And if you try to do this, हम यहाँ पे अब एलसीएम भी ले पाएंगे। एलसीएम लेके अगर आप यहाँ पे ऐड करते हो तो यहाँ से 9x आएगा, यहाँ से 10x आएगा, will have 19x upon 10 is equal to 90 and that will give us how much. ये ऑब्वियसली आपका x डिग्रीज में निकल कर आने वाला है, ठीक है। सो आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, x degrees is equal to how much, ये हो जाएगा 900 अपॉन 19। बड़ा अजीब सा यहाँ पर फ्रैक्शन बन रहा है, but this is the correct answer for this question. यहां पर आपका angle ए जो है वो इस वैल्यू के बराबर है। अगर ये कंडीशन यहां पे हम सेटिस्फाई करवाते हैं कि आपका angle A in degrees and angle C in grades have the same numeric value. तो मतलब अगर मैं यहां पे angle सी आपसे पूछ रहा होता तो आपका आंसर क्या आता? मैग्नीट्यूड तो सेम ही है ना, मैग्नीट्यूड इन द सेंस आपका जो यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू वो तो सेम ही है ना। तो अगर इतना वैल्यू मैंने डिग्री में बोला तो ये angle ए का मेजर हो जाएगा, और इतना ही मैंने अगर ग्रेड में बोला तो ये angle सी का मेजर हो जाएगा, ठीक है। तो ये angle सी का मेजर हो जाएगा। ऑलराइट, ग्रेट। तो हमने यहाँ पे जो है थोड़ा सा रिलेशन जो है निकालने की कोशिश करी है, अ, बिटवीन, अ, ग्रेड एंड डिग्रीज, लेकिन डिग्री हमारे लिए बहुत प्यारा है, हम उसको छोड़ना चाहते ही नहीं है, ठीक है। सो ये जो हमने एक नया थॉट जनरेट किया था, जितने जल्दी हम ये क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे, है ना, हम अपने डिग्री को जो यहाँ पर जो है बुरा भला कहने की कोशिश कर रहे थे कि यार यहाँ पे क्या है, 60 से डिवाइड करना पड़ रहा है, यहाँ पे 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, है ना। हमने बोला कि हम ये दिक्कत ले लेंगे, हमें चल जाएगी ये दिक्कत, 60 से मल्टीप्लाई करना है कोई दिक्कत नहीं, हम कर लेंगे, लेकिन नया यूनिट मत बताओ हमें, ठीक है, don't tell us any new unit. तो हम ग्रेड को यहां पर जो सीखने की कोशिश करते हैं हमने सीख लिया, लेकिन हमने उसको अभी डिस्कार्ड भी कर दिया है, ठीक है। We are actually happy with this conversion. One right angle मतलब 90 डिग्रीज, 1 डिग्री मतलब 60 मिनट्स एंड 1 मिनट मतलब 60 सेकंड्स, ठीक है। हम इसके साथ में काफी कंफर्टेबल हैं। ऑलराइट, सो ये वाला सवाल भी एक बार बीच में कर लेते हैं, है ना, जैसे कि आपने यहाँ पे बिल्कुल लेक्चर के सबसे फ्रंट पेज के ऊपर देखा था इस फिगर को, ठीक है। क्या आप इस सवाल का आंसर मुझे निकाल के बता सकते हो before we actually dive into something very serious? जो हमारे यहाँ पे तीसरा मेजरमेंट का यूनिट है वो है रेडियंस, ठीक है। वो पढ़ने के पहले जल्दी से मुझे इस सवाल का आंसर निकाल के बता दो, क्या आंसर आना चाहिए इसका। Find the angle between the minute and the minute and hour hand at 7:20 PM. शाम के अगर सात बज के बीस मिनट हो रहे हैं तो मिनट और आवर हैंड के बीच में कितना angle होगा? ट्राई करें सारे बच्चे, बड़ा ही आसान सवाल लग रहा है, बड़ा ही आसान सवाल लग रहा है आंसर, लेकिन बच्चों के बहुत सारे गलत देंगे इसके अंदर, बहुत सारे बच्चे आंसर गलत देंगे। हाँ, जैसे कि यहां पर बच्चे आंसर गलत दे भी रहे हैं। ओके, कुछ कुछ क्वेश्चंस अच्छे होते हैं, है ना, लेकिन, अ, जो बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं उनको भी बहुत ही जल्दी बहुत दुख होने वाला है कि यार हमने ऐसी गलती कैसे कर दी, हमने ये इतने बच्चों वाले क्वेश्चन में इतनी बच्चों वाली मिस्टेक करके गलत आंसर दिया, ये सुन के आपको काफी दुख होने वाला है, ठीक है। सो इसका आंसर 90 डिग्रीज नहीं है, इसका आंसर 90 डिग्रीज नहीं है। जो भी बच्चे यहाँ पे ए आंसर दे रहे हैं वो यहाँ पर बेसिकली जो है काफी दुखी होने वाले हैं। आपको सबसे पहले यहां पर पता होना चाहिए कि यार आपकी जो ये पूरी की पूरी क्लॉक है, है ना, यहाँ पे बहुत सारे नंबर्स लिखे हुए हैं, और हर नंबर सिमेट्रिकली प्लेस्ड है, है ना। गिवन दैट हमारी क्लॉक अच्छी वाली है, है ना, कई बार <laughs> जो है नंबर्स अजीब तरीके से लिखे होते हैं, कभी आपकी रेक्टेंगुलर आपने डिजाइन वाली क्लॉक देखी होगी, ठीक है, तो उसके अंदर नंबर बड़े अजीब लोकेशन पे होते हैं, ठीक है, लेकिन वो लोकेशन भी इस तरीके से होती है, लोकेशन इस तरीके से होती है कि आपका टाइम सही आता है, ठीक है। मतलब आप उसको एक सर्कल के अंदर इमेजिन करोगे तो फिर से वो सिमेट्रिकली प्लेस्ड ही नंबर्स आपको फील होंगे, ठीक है। इस बात को एक बार आप कोशिश करना, सोच के देखना। अगर आपने घर में स्पेशली अगर एक रेक्टेंगुलर क्लॉक है तो आप इस चीज को नोटिस करना कि नंबर्स एक्चुअली सर्कुलर पैटर्न में सही तरीके से प्लेस्ड हैं, लेकिन क्योंकि आपके क्लॉक के डिजाइन रेक्टेंगल है इसलिए वो बड़ा अजीब तरीके का प्लेसमेंट फील होता है, ठीक है। तो हम तो यहाँ पर जो डिस्कशन कर रहे हैं उसके अंदर आपकी क्लॉक भी हमने जो है सर्कुलर ही ली हुई है ताकि हमें आइडिया जनरेट करने में दिक्कत ना आए, ठीक है। तो मुझे बताओ कि हमारे पास में यहाँ पे बहुत सारे नंबर्स हैं, हर नंबर के बीच में अगर मैं angle निकालना चाहूं कि दो नंबर्स के बीच में कितना angle क्रिएट होता है, तो क्या आप बता सकते हो ये वैल्यू कितनी आएगी? हमारे पास टोटल ऐसे कितने डिवीजन हैं? वन और टू के बीच में एक डिवीजन है, first division, second division, third division, ठीक है। तो हमारे पास में टोटल बारह डिवीजन है और पूरा का पूरा angle कितना है आपके पास में? पूरा पूरा angle आपके पास में 360 डिग्रीज है, ठीक है। तो एक डिवीजन मतलब दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स के बीच में अगर आपको angle चाहिए तो आप कितना angle बताओगे? 360 आपका ओवरऑल angle है, आपके ऐसे 12 डिवीजन है, तो 12 से अगर आप इसको डिवाइड करते हो आपको कितना मिलता है? 30 डिग्रीज मिलते हैं। 12 और 1 के बीच में 30 डिग्रीज है, 1 और 2 के बीच में 30 डिग्रीज है, ठीक है। तो आपके यहाँ पे 30 30 30 डिग्रीज बेसिकली होने वाले हैं। और इसी लॉजिक से बच्चों ने यहाँ पर आंसर जो है 90 डिग्रीज बता दिया है, क्योंकि उनको लग रहा है कि यार 4 और 5 के बीच में 30 डिग्रीज, 4 और 5 के बीच में 30 डिग्रीज हो गया, 5 और 6 के बीच में 30 डिग्रीज हो गया, और 7 और 6 और 7 के बीच में 30 डिग्रीज हो गया। सो 30 30 30 ऐड कर दिया, हमारा आंसर यहाँ पे सही होना चाहिए विच इज 90 डिग्रीज। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है? प्रॉब्लम यह है कि आपको पूछा गया है कि आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच में इस पर्टिकुलर टाइम पे angle कितना होगा। तो प्रॉब्लम इज कि जब आपके 20 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं तो आवर हैंड भी थोड़ा आगे निकल चुका है, आपको उस चीज को कंसिडरेशन में लेना पड़ेगा। ऐसा थोड़ी ना होता है कि 20 मिनट हो गए लेकिन आवर हैंड अभी भी आपका एग्जैक्टली 7 पे ही है, और जैसे ही यहां पर जो है एट ओ क्लॉक होगा ना तो एकदम से आपका आवर हैंड जो है 7 से 8 पे आ जाएगा। ऐसा नहीं होता, आपका आवर हैंड भी धीरे धीरे आगे चल रहा है, मिनट हैंड थोड़ी तेजी से चल रहा है, लेकिन आवर हैंड भी चल रहा है, धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो आपको यह देखना पड़ेगा कि 20 मिनट्स जब आपके कंप्लीट हुए हैं तो आवर हैंड 7 से एक्चुअली कितना डिग्री आगे निकल चुका है। ये बात समझ में आ रही? तो ये कैसे निकालेंगे, ये कैसे निकालेंगे? यहां पर आवर हैंड का जो आपका मूवमेंट है वो कितना है, एक घंटे के अंदर वो 30 डिग्रीज ट्रैवल करता है। ये सुनो, अगर आपका एक घंटा हो गया है, ठीक है, तो आपका आवर हैंड 12 से 1 पे चला जाएगा, फिर से एक घंटा हो गया है तो 1 से 2 पे आ जाएगा। मतलब आवर हैंड को एक घंटा लगता है 30 डिग्रीज ट्रैवल करने में। मतलब अगर मैं यहां पर अपने मिनट्स में डिस्कशन करना चाहूं तो मैं ये बोल सकता हूं कि जो हमारा आवर हैंड है वो 60 मिनट्स में कितना ट्रैवल करता है, 30 डिग्रीज ट्रैवल करता है।
तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि 20 मिनट्स में वो कितना ट्रैवल कर चुका होगा? क्योंकि हम 20 मिनट्स यहां पे जो है आगे बढ़ चुके हैं, ठीक है। सो 20 मिनट्स में हम यहां पर कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आवर हैंड का मूवमेंट, वो यहां पे फिर से यूनिटरी मेथड से आ जाएगा, 30 into twenty and divided by 60, कितना होता है ये? ये 10 डिग्रीज के बराबर होता है। आपका जो आवर हैंड है वो 10 डिग्री आगे बढ़ चुका है, इसलिए आप जो यहां पर देख रहे हो अगर 7:20 पीएम हो रहे हैं तो आपका मिनट हैंड तो एग्जैक्टली 4 पे है। तो यहां से आपने जो काउंटिंग स्टार्ट करी है इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यहां पे 30 डिग्रीज, यहां पे 30 डिग्रीज, यहां पे 30 डिग्रीज, अगर आप ये सोच रहे हो तो यहां तक तो दिक्कत नहीं है, लेकिन क्योंकि आप यहां पे 20 मिनट्स आगे निकल चुके हो तो आपका आवर हैंड भी यहां पे 10 डिग्रीज आगे निकल चुका है और इसलिए आपका ओवरऑल angle जो होगा वो 100 डिग्रीज होगा। आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच में 720 पे जो angle होता है वो कितना होता है, 100 डिग्रीज होता है, 95 नहीं 100 होता है, ठीक है। एक बार फिर से यहां पे सारे बच्चे एक बार कैलकुलेशन चेक करें। Yes, C is the correct answer. Alright, great. तो इस एक हल्के फुल्के क्वेश्चन के साथ में हम अभी आगे बढ़ते हैं और अपना इंपॉर्टेंट सीरियस डिस्कशन आज का स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आज का serious discussion which is very very important is angle measurement in the system which is called circular system. ये सीरियस डिस्कशन क्यों है? ये सीरियस डिस्कशन इसलिए है क्योंकि हम आगे चल के सर्कुलर सिस्टम में trigonometry पढ़ने वाले हैं, तो कुछ तो है यहाँ पे, है ना, इनका कुछ तो यहाँ पे जो है रिलेशन है। तो हम आगे चल के जो भी हमारे एंगल्स, अब trigonometry हो गया या फिर आगे कोई भी आप हायर स्टडीज अगर करते हो तो instead of degrees we have now decided कि हम रेडियंस में बात करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। हमारा जो यहाँ पर angle मेजरमेंट का यूनिट है वो हमने रेडियन डिसाइड किया हुआ है, ठीक है। एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें यहाँ पर जो है इसके साथ में कंफर्टेबल हो जाना पड़ेगा। हमने ग्रेड के साथ में कंफर्टेबल होने की कोशिश की, लेकिन उसके फायदे जो है कुछ ज्यादा नहीं थे, except from the simpler calculations. Grade के और कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट फायदे नहीं थे, इसलिए हमने उसको डिस्कार्ड कर दिया है ना, उसमें हम ज्यादा जो है नहीं जाएंगे। लेकिन radian is very important for us. आगे चल के हम जितने भी एंगल्स का डिस्कशन करेंगे रेडियंस में ज्यादा करके करेंगे। So we will we will do a lot of questions ताकि आपको एक कंफर्ट फीलिंग आ जाए, है ना, with this measure as well. तो यहां पर समझने की कोशिश करते हैं कि रेडियन मेजर में हम स्टार्टिंग पॉइंट क्या ले रहे हैं। जैसे कि आपने यहां पे डिग्री में देखा था और ग्रेड में देखा था, हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो एक राइट angle था। हमने राइट angle के टुकड़े करने के बारे में सोचा था, लेकिन रेडियन मेजर या फिर सर्कुलर सिस्टम जो है इसके अंदर हम सर्कल को यहां पे जो है बेस लेके चलते हैं, क्योंकि सर्कल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हमारे नजर में आई।
सर्कल में हम एक बात नोटिस कर सकते हैं कि यार ये रेडियस चाहे जितना हो, अगर आप सर्कल के ऊपर चलना स्टार्ट करते हो और आप अगर एग्जैक्टली रेडियस के बराबर डिस्टेंस ट्रैवल कर लेते हो, जितना भी इसका रेडियस है डजंट मैटर, आप अगर रेडियस के बराबर डिस्टेंस ट्रैवल कर लेते हो तो ये जो आपका आर्क ए बी बनता है, इसका जो angle subtended at the centre है, दिस ऑलवेज रिमेन्स कांस्टेंट। बात समझ में आ रही है? आपका सर्कल छोटा है चाहे आपका सर्कल बड़ा है, इससे फर्क नहीं पड़ रहा। अगर आप अगर आप जितना रेडियस है उतना ट्रैवल करो, अगर छोटे वाले का रेडियस R1 है तो आप R1 travel करो, अगर बड़े वाले का रेडियस R2 है तो आप R2 travel करो। अगर आप एग्जैक्टली रेडियस जितना ही अपना आर्क क्रिएट करते हो तो उस आर्क का angle subtended at the centre हमेशा ही सेम आता है, और वो जो हमारा यहां पर एक स्टैंडर्ड और कांस्टेंट angle क्रिएट हो रहा है बार बार किसी भी सर्कल के अंदर, चाहे छोटे सर्कल की बात करें चाहे बड़े सर्कल की बात करें, उस एक फिक्स्ड angle को हमने बोल दिया है वन रेडियन के बराबर। ठीक है, तो ये आपके रेडियन का डेफिनेशन है। सर्कल के ऊपर रेडियस के बराबर लेंथ अगर आप ट्रेस करते हो, then that arc always subtends a constant angle at the center. That constant angle is called one radian. और उसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे हम? रेडियन के लिए ये पावर में सी लिखते हैं। जैसे डिग्रीज के लिए गोला बनाते हैं, डिग्रीज में जैसे ओ लिखने की आदत है हमें पावर में, वैसे यहां पे अगर रेडियस में आपको रिप्रेजेंट करना है तो आप इस चीज को पावर में सी जैसा रिप्रेजेंट करते हो, जैसे मैंने यहां पर किया हुआ है, वन की पावर में सी लिखा हुआ है। ठीक है, मतलब ये वन रेडियन का नोटेशन है। ठीक है, तो यहां पर सबसे पहली बात आप जो नोटिस करोगे वो क्या है कि हमने यहां पर बेस जो है वो राइट angle लिया ही नहीं है। Right angle is not our base, our base is the idea of this circle and the length of arc that we are taking. ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हमारे दिमाग में तो डिग्री बैठा हुआ है, है ना, और ग्रेड मेजर जब मैं डिस्कस कर रहा था तो एटलीस्ट हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो सेम था, तो हमें समझ पा रहे थे कि यार आपने अगर राइट angle के 90 टुकड़े किए हैं, ओके, तो हमारे पास में एक टुकड़ा जो आया वो वन डिग्री है। अगर हमने 100 टुकड़े किए हैं तो एक टुकड़ा हमारा छोटा आएगा। अगर आपने सेम राइट angle के 90 टुकड़े किए, 90 इक्वल पार्ट्स किए, या फिर आपने 100 इक्वल पार्ट्स किए, तो 100 इक्वल पार्ट्स करेंगे तो जो एक ग्रेड आएगा वो छोटा होगा एक डिग्री के कंपैरिजन में। हमें कुछ तो रिलेशन क्रिएट करते आ रहा था, क्योंकि वहां पे जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो एक राइट angle था, लेकिन यहां पे हमारा स्टार्टिंग पॉइंट ही चेंज हो गया। तो अब ये मैं रिलेट कैसे करूं? वन रेडियन मतलब क्या है ये? डेफिनेशन तो चलो समझ में आ गई, प्रॉब्लम समझ में आ रहा है क्या होता है यहां पे बच्चों के साथ में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम बड़ा क्या होता है कि यार ये फील नहीं आती एकदम से।
एकदम से फील नहीं आती है कि यार ये वन रेडियन मतलब कितना है ये। तो उसके लिए हमें यहां पे फिर से इसको डिग्री के साथ में रिलेट करना पड़ेगा। पॉइंट समझ में आ रहा है? हमें डिग्री के साथ में इसको रिलेट करना पड़ेगा, है ना। तो वो वो हम यहां पे करना चाह रहे हैं। उसके पहले और एक चीज यहां पे थोड़ा सा फील और दिलाने की कोशिश करता हूं। अगर आप यहां पर जो है जो है ध्यान से अगर इस बात को सुनोगे तो शायद आपको थोड़ा बेटर फील और आएगा अबाउट रेडियन, ठीक है। वन रेडियन कितना होना चाहिए, अगर आप इस बात को समझना चाह रहे हो तो आप यहां पर ऐसा कुछ एक फिगर इमेजिन कर सकते हो जहां पर मेरे पास में एक सर्कल है जिसका सेंटर कहां पर है, माइनस वन पे है, है ना। ये क्या है आपका जीरो, है ना। अगर आप यहां पे इसको as an X axis Y axis देखना चाह रहे हो तो मान लेते हैं कि ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये आपकी एक्स एक्सिस है और ये जो वर्टिकल आपकी लाइन है ये आपकी वाई एक्सिस है, ठीक है। ये बेसिकली वर्टिकल लाइन जो है ये आपका रोप है, ये आपका एक रोप है। रोप का यहां पे सिग्निफिकेंस क्या है बताता हूं मैं आपको बहुत ही जल्दी। लेकिन हमारा ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस जो है इसका इंटरसेक्शन पॉइंट यहां पे जीरो आ रहा है, ठीक है। सो ये हो जाएगा हमारा क्या, origin. This is where origin lies, ऐसा मान के चलते हैं, ठीक है। ऑलराइट, अगर मैं यहां पे माइनस वन यूनिट पीछे जाता हूं तो ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा आपका, minus one comma zero. This is the centre of the circle that I have drawn. मतलब इस सर्कल का रेडियस कितना हो गया, इस सर्कल का रेडियस कितना हो गया आपका, वन यूनिट के बराबर हो गया, ठीक है। ऑब्वियसली अगर ये वन यूनिट का सर्कल है, वन यूनिट रेडियस का अगर सर्कल है तो ये वाला पॉइंट तो आपका जीरो आएगा, लेकिन इस तरफ आके आप अगर वन यूनिट और पीछे जाओगे तो आपका ये वाला पॉइंट कितना आ जाएगा, माइनस टू, ठीक है। सो अगर आप यहाँ पे सेंटर को सी और अगर ये वाले पॉइंट को बी नाम देना चाह रहे हो तो आपके इसमें ऐसा कुछ फिगर बनना चाहिए। हमने यहां पर एक बहुत ही बढ़िया सा स्पेसिफिक सा सर्कल लिया है जो ओरिजिन से पास करा है, जिसका सेंटर माइनस वन कॉमा जीरो पे है और जिसका रेडियस वन के बराबर है। अगर वाई एक्सिस पे एक्चुअली आपकी रोप है, मतलब वाई एक्सिस जो है वो कैसा है, फ्लेक्सिबल है एकदम, वाई एक्सिस एकदम आपका फ्लेक्सिबल है, ठीक है। वाई एक्सिस अगर आपका एकदम से फ्लेक्सिबल है, ठीक है, तो आप यहां पर क्या कर सकते हो, इस रोप को इस सर्कल के ऊपर गिरा सकते हो। यस और नो? आप इस रोप को इस सर्कल के ऊपर गिरा सकते हो, ऐसे इसको जो है ओवरलैप करवा सकते हो। इस सरफेस के ऊपर आपने अगर ये रोप गिरा दी तो आपका ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है which is currently at the position one, अगर मैं वाई एक्सिस की बात करूं तो ये पोजीशन वन वाला आपका पॉइंट है, ये पॉइंट P1 कहीं ना कहीं जाके तो लाई करेगा ना। ये वाला पॉइंट P1 जो है ये आपके सर्कल के ऊपर कहीं ना कहीं जाके फिट बैठेगा। वो जिस पॉइंट पे फिट बैठेगा उस पॉइंट का angle बेसिकली कितना बनने वाला है, वन रेडियन बनने वाला है। तो वाई एक्सिस वाला पॉइंट यहां पे जहां जाके गिरता है वो पॉइंट एक्स एक्सिस के साथ में जितना angle बना रहा है वो वन रेडियन के बराबर है। क्यों हो रहा है ऐसा?
क्योंकि यहां पर आपका जो रेडियस है वो भी 1 यूनिट के बराबर है, और आपने अगर इसके ऊपर गिराया है मतलब आपने लेंथ ऑफ आर्क बेसिकली 1 यूनिट के बराबर कर दी, ठीक है। तो आपका length of radius and length of arc अगर इक्वल हो जाता है तो उस angle का ही measure basically by definition 1 radian के बराबर है, ठीक है। So what we are trying to do is we are, we are trying to, uh, get more comfortable with the idea of radians. यहां पर हम ये सोच रहे हैं कि यार क्या मैं रियल नंबर्स की मदद से रेडियंस को समझ सकता हूं क्या? अलग-अलग तरीके से समझने की कोशिश कर रहे हैं हम यहां पे, है ना। डेफिनेशन तो समझ में आ गई, डेफिनेशन समझ में आ गई, लेकिन angle की फील नहीं आई कि 1 रेडियन मतलब कितना angle, एकदम से समझ में नहीं आया। तो हमने एक नए तरीके से इसको समझने की कोशिश करी कि अगर मेरा यहाँ पे वाई एक्सिस जो है वो रोप से बना हुआ है, एकदम फ्लेक्सिबल है, तो मैं अगर इस सर्कल के ऊपर अपने जो है रोप को अगर गिराता हूं, ठीक है, तो यहां पर जो 1 यूनिट वाला पॉइंट है वो जहां आके गिरेगा उतना बेसिकली angle आपका 1 रेडियन कहलाएगा। जो 2 यूनिट वाला पॉइंट आके गिरेगा, जो 2 यूनिट वाला पॉइंट आके गिरेगा वो वाला पॉइंट कौन सा है आपका, फिर वो वाला पॉइंट आपका 2 रेडियन सबटेंड करने वाला पॉइंट होना चाहिए। So P1 is this point जो यहां पर आके गिरा है, जिसकी मदद से 1 रेडियन क्रिएट होता है, है ना। आपका जो P2 point है उसकी मदद से आपका क्या रेडियन क्रिएट होगा, आपका यहां पर 2 रेडियन क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। ये 2 रेडियन वाला आपका P2 point होना चाहिए। थोड़ी और फील आई, थोड़ी और फील आई, यहां पर जो है रेडियन थोड़ा समझ में और आया हमें, लेकिन अभी भी पूरी तरह से फील नहीं आ पाई है, है कि नहीं? अभी भी पूरी तरह से फील नहीं आ पाई है कि यार यहां पे चल क्या रहा है। यस, फील तो हमें तभी आएगी जब हम डिग्रीज में उसको कन्वर्ट करके देख लेंगे कि 1 रेडियन मतलब कितना, क्योंकि हमें तो डिग्री समझ में आता है, ठीक है, हमें तो डिग्री समझ में आता है। अगर मैं इसको 1 रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट करके बता दूंगा तो आप बोलोगे अच्छा 1 रेडियन मतलब इतना होता है क्या, देन यू विल फाइंड कि हाँ चलो अब ये चीजें कंफर्टेबल लग रही है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस सवाल का वाकई एक सॉल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। How much is 1 radian actually? एक रेडियन मतलब अल्टीमेटली है क्या है, डिग्रीज में बताओ, है ना। यहां पर बातें मत बनाओ, है ना। यहां पर क्या लग रहा है, बातें बन रही है यार बस, है ना। जितना आपने यहाँ पे रेडियस रखा है उतना ही चलो, और फिर जो angle सबटेंड होगा वो 1 रेडियन है, है ना। फिर यहाँ पर आप 1 का सर्कल बनाओ, फिर यहाँ पे रोप है, रोप को गिराओ, 1 वाला पॉइंट जो यहाँ पे angle क्रिएट करेगा वो 1 रेडियन है। भाई चल क्या रहा है, है? समझ में नहीं आया मतलब हमें, ठीक है। तो यहाँ पे हम कन्वर्ट करना चाह रहे हैं बेसिकली 1 रेडियन को इन टर्म्स ऑफ डिग्रीज, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल एक आइडिया, अ, जो है आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है। सर्कल में हमें सर्कल के आर्क को लेके एक बहुत ही सिंपल सी बात पता है, ठीक है। Angle subtended by arc at the centre is directly proportional to the length of the arc. अगर आपका आर्क का लेंथ ज्यादा है तो बड़ा angle सबटेंड करेगा, ये सुनो। अगर आ, आपका आर्क का लेंथ छोटा है तो angle सबटेंडेड भी छोटा रहेगा। आपका लेंथ ऑफ आर्क अगर छोटा है तो angle सबटेंडेड छोटा, अगर आपका लेंथ ऑफ आर्क बड़ा है तो angle सबटेंडेड ज्यादा। ये सुनो, ये आइडिया भी हमें क्लियर है। तो इस आइडिया का मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, इस प्रोपोर्शनैलिटी का मैं इस्तेमाल कर रहा हूं to actually relate radians and degrees.
To relate radians and degrees, ठीक है। तो मुझे यहां पर बताओ कि आपका अगर डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी है, अगर आपका डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी है, length of arc is directly proportional to the, uh, length of angle subtended at the centre, ठीक है। तो हम यहां पर ऐसा कुछ लिख सकते हैं कि दो अलग-अलग आर्क्स का जो यहां पर लेंथ है, दो अलग-अलग आर्क्स का जो यहां पर लेंथ है, है ना, जैसे कि एक आर्क मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है, uh, which is A B arc, और दूसरी आर्क का जो लेंथ है, जो यहां पर मुझे दूसरा आर्क नजर आ रहा है, वो मैं कौन सा लेना चाहता हूं, एसी लेना चाहता हूं, ठीक है। ये एग्जैक्टली क्या है वो भी डिस्कस करते हैं, लेकिन अभी मुझे यहां पे दो अलग-अलग लेंथ ऑफ आर्क्स नजर आ रहे हैं, ठीक है। एक तो मुझे यहां पर नजर आ रहा है ए बी और एक मुझे नजर आ रहा है एसी। तो जो लेंथ ऑफ आर्क्स हैं ये भी किसके, अ, रेशो के बराबर हो जाएंगे, जो angle सबटेंडेड हो रहा है उसी रेशो के बराबर हो जाएंगे। मतलब ये angle A O B, angle A O B upon angle A O C के बराबर हो जाना चाहिए। क्यों ऐसा हो रहा है, क्लियर हो रहा है आपको? क्यों ऐसा हो रहा है, क्लियर हो रहा है? क्योंकि हम यहां पर इस स्टेटमेंट को देखकर क्या बोल पा रहे हैं, इस स्टेटमेंट को हम देख के बोल पा रहे हैं कि आपका जो लेंथ ऑफ आर्क होता है it is proportional to the angle subtended at the centre. Let us say the angle subtended is theta. If this is true, then I can create some constant of proportionality and I can create an equation which is L is equal to K theta. L is equal to K theta. आगे चल के हम ये भी देखेंगे कि ये कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी कितना है, लेकिन अभी के लिए हमें केवल प्रोपोर्शनलिटी से मतलब है। तो अगर आपका यहाँ पे L is equal to K theta है तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं L1 is equal to K theta 1 and L2 is equal to K theta 2। तो मैं अगर दोनों साइड डिवाइड कर दूंगा तो ये आएगा L1 upon L2 is equal to theta 1 upon theta 2। L1 upon L2 is equal to theta 1 upon theta 2, ये इस प्रोपोर्शनलिटी से ही बेसिकली आया है हमारे पास में, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां पे हमें बताता हूं कि हमने यहां पर जो है एसी बहुत सोच समझ के लिया है। एसी हमने यहां पर बेसिकली, अ, राइट angle सबटेंड करने वाला एक आपका आर्क लिया है। AC arc actually subtends 90 degree at the centre. तो अगर ये 90 डिग्री सबटेंड कर रहा है सेंटर के ऊपर, तो क्या मैं यहां पे लेंथ ऑफ आर्क भी बता सकता हूं? क्या ये सरकमफरेंस का 1/4 हो जाता है? सर्कल का जो सरकमफरेंस है 2 पाई आर, उसका ये कितना हो जाएगा? उसका 1/4 हो जाएगा। एग्रीड? ऑब्वियसली 90 डिग्री सबटेंड करने वाला जो आपका क्वार्टर बोलते हैं ना इसको, क्वार्टर, ठीक है, 1/4 होता है। और आपका जो ए बी है वो तो ऑलरेडी स्पेशल है ही। ए बी हमने यहां पर कितना लिया है आर्क, आपका जिस भी, जितना भी रेडियस है इस सर्कल का, हमने आर्क लेंथ भी उतना ही लिया हुआ है, इसलिए यहां पर हम आर लिख सकते हैं बड़ी आसानी से। एओबी जो आपका यहां पर angle है, एओबी जो आपका angle है ऑब्वियसली कितना सबटेंड करेगा, वन रेडियस, वन रेडियन सबटेंड करेगा, क्योंकि यही हमारा डेफिनेशन है। अगर आर्क लेंथ आपका रेडियस के बराबर है तो फिर जो angle सबटेंड होता है उसी को हम 1 रेडियन बोलते हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि एओसी, राइट angle है, इसलिए राइट angle को मैं यहां पे अब डिग्रीज में 90 डिग्रीज बोल सकता हूं। तो हमने यहां पर किया क्या है, हमने एक ही इक्वेशन में दो अलग अलग यूनिट सब्स्टिट्यूट कर दिए है ना। एक जगह हमने यहां पे सब्स्टिट्यूशन किया है रेडियंस में और एक जगह सब्स्टिट्यूट किया है डिग्रीज में। This will help us create a relation between the two units, ठीक है, इसलिए हमने ये काम किया। तो यहां पे होगा क्या, सबसे पहले आपका आर कैंसिल हो जाएगा। तो ये क्या बता रहा है आपको कि ये हम बेसिकली डेरिवेशन किसी भी सर्कल के लिए स्टार्ट कर सकते थे, उसका रेडियस वन होना जरूरी नहीं है। कई सारी बुक्स में वन रेडियस के रेडियस के साथ में सर्कल का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं कि एक यूनिट सर्कल मानो और फिर यहां पे ये ऐसा ऐसा बोलो, ठीक है। लेकिन यूनिट सर्कल लेने की जरूरत नहीं है, आप यहां पे अगर आर रेडियस का भी सर्कल ले रहे हो तो अल्टीमेटली तो कैंसिल चीजें हो ही रही हैं, ठीक है। फर्दर यहां पे कैंसिलेशन क्या हो जाएगा, ये टू से आपका टू कैंसिल हो जाएगा। सो ये जो नीचे टू बचा है ये पलट के ऊपर आने वाला है। और अगर मैं यहां पे अब वन रेडियन को लिखना चाहता हूं तो finally I have one relation, one radian मतलब कितना होना चाहिए, 90 को क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सो 90 के अंदर ये नीचे वाला टू मल्टीप्लाई होगा तो 180 हो जाएगा और नीचे आपका पाई बचा हुआ है। फाइनली अब शायद हमें चीजें समझ में आने वाली कि वन रेडियन मतलब कितना, वन रेडियन मतलब 180 अपॉन पाई डिग्रीज, वन रेडियन मतलब कितना, 180 अपॉन पाई डिग्रीज। ये हमारा फाइनल आंसर है। अभी भी फील नहीं आई, अभी भी फील नहीं आई, अभी नहीं पता चला कि कितना होता है, तो फिर कैलकुलेट करो। अगर आपको अभी भी फील नहीं आई है तो कैलकुलेट करना पड़ेगा। वन रेडियन is equal to कितना होता है, 180 अपॉन पाई, पाई को मैं लगभग कितना ले सकता हूं, 22 अपॉन सेवन, ठीक है। तो यहां पर इतना आप कैलकुलेट करके बताओ कितना वैल्यू आएगा। 180 अपॉन 22 इंटू सेवन आप करो और देखो जल्दी से कितना आंसर आपका बनने वाला है, ठीक है। ऑलराइट, 57.2727272727 ऑलरेडी यहां पर जो है हरिओम हमारे साथ में है जो ये वैल्यू क्रिएट करके बता रहा है, उसने यहाँ पे जो बड़ी मेहनत करी। मैं लेकिन उसको अप्रोक्सीमेट कर रहा हूं, है ना। वन रेडियन को मैं अप्रोक्सीमेटली जो है 57.3 लिख रहा हूं, है ना, ज्यादा दिल पे मत लेना, 57.27 कुछ होता है, ठीक है, लेकिन हम इसको लगभग अप्रोक्सीमेटली 57.3 जैसा एटलीस्ट बोल देते हैं। कैलकुलेशन करते समय या फिर क्वेश्चन में एक्सप्लेन करते समय तो मैं यहां पर जो है इसको 60 डिग्री के आसपास वाला angle बोलता हूं, है ना। अगर हमें यहां पे एक अच्छे angle के साथ में इसको कंपेयर करना है तो 57 के आसपास वाला सबसे अच्छा angle जो हमें पता है वो कौन सा है, 60 डिग्रीज। मतलब वन रेडियन लगभग आपने अपने दिमाग में फोटो कौन सा बनाना चाहिए, लगभग आपके दिमाग में अगर वन रेडियन का फोटो बन रहा है तो 60 डिग्री वाला फोटो बनना चाहिए, थोड़ा सा कम है 60 डिग्री से, ठीक है। अब थोड़ी और फील आई, यस, अब थोड़ी और फील आई कि आपका वन रेडियन मतलब होता कितना है।
जैसे ही हम डिग्री में बात करना स्टार्ट करते हैं हमें थोड़ा अच्छा लगता है कि अच्छा ये इतना है, ठीक है। तो अब यहां पे ये सोचो कि यार ये तो भाई यूनिट को अगर हम लेके चल रहे हैं, अगर हम वन रेडियन को लेके चल रहे हैं तो दो रेडियन तो एकदम से बहुत बड़ा angle हो जाएगा, तीन रेडियन बहुत बड़ा angle हो जाएगा, ठीक है। मतलब बहुत छुटपुट रेडियन में हम बड़े बड़े एंगल्स में बात कर रहे होंगे, जैसे कि किलोमीटर्स में होता है। आपने बोला पांच किलोमीटर, लेकिन भाई बहुत ज्यादा पांच किलोमीटर है ना, पांच बोलने से चीजें कम थोड़ी हो जाएंगी, पांच किलोमीटर बहुत ज्यादा होता है। वैसे ही यहां पे जो है तीन रेडियन मतलब बहुत ज्यादा है भाई, तीन रेडियन मतलब यहां पर देख लो आप बहुत ज्यादा हो जाएगा आपका, लगभग आपका यहां पे 180 डिग्री तक पहुंचने की नौबत आ जाएगी, लगभग लगभग, ठीक है। ऑलराइट, सो पहली बात तो ये समझना चाहिए आपने कि ये यूनिट बहुत बड़ा है, ये यूनिट बहुत बड़ा है। इसका, इसका नेगेटिव पॉइंट क्या है कि अगर वन रेडियन ही आपने यहां पे ऑलमोस्ट 60 डिग्री के बराबर को बोल के रखा है तो 45 डिग्री तो फ्रैक्शन होगा फिर। 45 डिग्री मतलब पॉइंट में आएगा कुछ ना कुछ, और 30 डिग्री भी कहीं ना कहीं पॉइंट में आएगा, 15 डिग्री भी पॉइंट में आएगा, 60 डिग्री से कम जो भी आपके बेसिकली यहाँ पे एंगल्स हैं, जो भी स्टैंडर्ड एंगल्स हैं, अब वो फ्रैक्शन में हमें नजर आने वाला है, ठीक है। बट द थिंग इज हम यहां पर जो है उनको पाई के फॉर्मेट में बोलेंगे, कभी भी हम यहां से डिग्रीज को डिग्रीज में बेसिकली ऐसे कन्वर्ट करके बताने वाले नहीं हैं, ठीक है, कि डेसिमल में अपने कन्वर्ट कर दिए। 22/7 बेसिकली हम बोलना क्या चाहता हूं, हम 22/7 ऐसे सब्स्टिट्यूट नहीं करने वाले हैं। अगर पाई में आंसर आ रहा है तो हम पाई में ही रिपोर्ट करेंगे और उसी के साथ में कंफर्टेबल होने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको कभी भी चेंज करना है वैल्यूज को फ्रॉम डिग्रीज टू रेडियन या फिर रेडियंस टू डिग्रीज, तो हमें यहाँ पे जो है उनके बीच का रिलेशन अगर पता है तो हम ये काम कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखो रिलेशन ऑलरेडी है हमारे पास में, we already have the relation. अगर आप यहाँ पे पाई क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे, अगर आप यहाँ पे पाई क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो we have the best relation possible which is pi radians is equal to 180 degrees. हमारे पास में जो रिलेशन है जिसको हमें बार बार इस्तेमाल करना है, it is pi radians is equal to 180 degrees. 180 degrees दिमाग में फील आ गई, 180 डिग्रीज दिमाग में फील आ गई, स्ट्रेट angle, स्ट्रेट लाइन के ऊपर जो angle है वो 180 डिग्री है, ठीक है। लेकिन आप उसको रेडियन में अगर कहना चाहते हो तो ये पाई रेडियन है, कितना है ये पाई रेडियन, ठीक है, alright. But pi is not 180, pi is not 180, pi radian is 180 degrees, pi radian is 180 degrees, ठीक है। यूनिट के साथ में चीजें बोलते हैं तो यहां पर सही होती हैं, अदरवाइज न्यूमेरिकली आपका पाई कितना है 3.14, एंड आगे भी बहुत कुछ है, है ना, इरेशनल क्वांटिटी तो पूरा तो बोल नहीं सकते, लेकिन हाँ लगभग अगर बोलना चाहते हैं तो 3.14 रेडियन इज एक्चुअली 180 डिग्रीज। काफी वियर्ड, काफी वियर्ड है, ठीक है। लेकिन कभी भी अगर मुझे चेंज करने की जरूरत पड़ती है तो मैं यहां पर फिर से अपने जैसे ग्रेड और डिग्री में हमने रिलेशन जनरेट किया था वैसे रिलेशन यहां पर भी हम जनरेट करके रख सकते हैं। अगर मैं दोनों साइड 180 से डिवाइड कर दूंगा तो मुझे 1 डिग्री का वैल्यू मिलेगा, 1 डिग्री हो जाएगा आपका पाई अपॉन 180 रेडियंस के बराबर। आपको कभी भी अगर अब एक्स डिग्रीज को चेंज करने का जरूरत पड़ता है तो आप क्या करोगे, x अगर 1 डिग्री आपका पाई बाई 180 रेडियंस के बराबर है तो x degrees मतलब कितना हो जाएगा, ये x into pi upon 180 radians के बराबर हो जाएगा, ठीक है। Instead of dividing this equation with 180, we could have divided this equation with pi. तो अगर मैं पाई से डिवाइड करूंगा तो मेरा 1 रेडियन का वैल्यू निकल कर आएगा। 1 रेडियन का वैल्यू होता है आपका 180 अपॉन पाई के बराबर, इतना डिग्रीज होता है। तो आपको कभी भी अगर x radians को चेंज करना है, अगर आपको x radians को चेंज करना है तो आप क्या करते हो, उसके अंदर 180 अपॉन पाई मल्टीप्लाई करते हो तो आपके डिग्रीज में आंसर आपको मिल जाता है, ठीक है। x into one eighty upon pi करोगे तो आपको अभी डिग्रीज में आंसर मिलेगा। कन्वर्जन फैक्टर्स आपको पहले भी पता है, जैसे कि अगर आपको लीटर को मीटर क्यूब में चेंज करना है, दोनों वॉल्यूम के यूनिट है, मीटर क्यूब भी वॉल्यूम है और लीटर्स भी वॉल्यूम का यूनिट है, लेकिन हमें कन्वर्जन फैक्टर पता होना चाहिए ताकि हम रियलाइज कर पाए कि 1 मीटर क्यूब मतलब कितना बड़ा होता है। 1 मीटर क्यूब कितना बड़ा होता है पता है ना आपको, ठीक है। 1 मीटर क्यूब बहुत बड़ा होता है, ठीक है। सो, uh, वैसे ही कुछ यहां पर आपको रियलाइज करना चाहिए कि यार आपका एक्स रेडियन या फिर 1 रेडियन मतलब काफी बड़ा है। 1 रेडियन मतलब आपका 57 के लगभग डिग्रीज हो जाते हैं कंप्लीट, ठीक है। So these are the conversion factors that we will use to actually get to our answers, है ना। And there are some very very important angles जिसका हम यहां पर रेडियन में एक्सप्रेशन याद रखना चाहेंगे, ठीक है। जैसे कि यहां पे 90 डिग्रीज की अगर बात की जाए तो 90 डिग्रीज को अगर आपको कन्वर्ट करना है तो क्या करना है, डिग्रीज को अगर आपको रेडियंस में कन्वर्ट करना है तो पाई बाई 180 मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। तो पाई बाई 180 मल्टीप्लाई करते हैं इसके अंदर तो हमें पता चलेगा कि यार 90 डिग्रीज मतलब हम बोलेंगे क्या आगे से, क्योंकि मैंने आपको बोला यहाँ पे हम बार बार अब रेडियंस में ही डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। सो पाई बाई 180 एक बार मल्टीप्लाई करके देखो, पाई बाई 180 अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो आपको रेडियंस में जो आंसर मिलता है it is pi by 2 radians. Pi by 2 आपका angle कहीं पर भी अगर पाई बाई 2 लिखा हुआ दिखाई देता है मतलब 90 डिग्री का डिस्कशन चल रहा है। 45 डिग्री केस में क्या हो जाएगा, 90 का भी आधा, 90 का आधा हो जाएगा तो डायरेक्टली इसको मैं क्या पाई बाई 4 लिख दूं, है ना। पाई बाई 4 रेडियंस जो है वो क्या है, 45 डिग्री के बराबर है। आपका जो 60 डिग्रीज है वो कितना हो जाएगा, 60 डिग्रीज के लिए एक बार फिर से करके देख लो, 60 इंटू पाई बाई 180, तो इस बार आपका 60 और 180 जो है 3 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा और आपका इसमें जो angle निकल रहा है that is pi by 3 radians. ये सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए, ये सब आपको याद होना चाहिए। आपके जो है क्वेश्चन में अगर कोई बोलता है साइन पाई बाई 4 तो बिना कन्वर्जन किए आपको 1 बाई रूट टू आंसर देते आना चाहिए। क्या बोलना चाह रहा हूं समझ में आ रहा है आपको? इन सब यूनिट्स के साथ में इतना ज्यादा कंफर्टेबल हो जाना है कि कहीं पर भी आपको अगर ये वैल्यूज नजर आती हैं sine pi by 3, sine pi by 3, root three by two, एकदम से आपको बोलते आना चाहिए। जैसे आप यहाँ पे साइन 60 डिग्री के लिए वैल्यू बता देते हो एकदम से, वैसे ही साइन पाई बाई 3 के साथ में आपको वैल्यूज बताते आना चाहिए।
ठीक है, ये कैसे कन्वर्ट कर रहे हैं समझ में आ रहा है, पाई बाय 180 मल्टीप्लाई करके कन्वर्ट करें, because we have already understood कि ये कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या रिलेशन इस्तेमाल करना है। ठीक है, और भी कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यूज है, है ना। 90 डिग्री तो हमने कर लिया वैसे, अ, 90 डिग्री हमने कर लिया है, अ, 180 कर लेते हैं। चलो 180 डिग्रीज के केस में हमारा आंसर क्या आएगा, 180 इंटू पाई बाय 180। तो ये तो बहुत ही आसान है, ये तो हमने एक्चुअली कर ही लिया था। ये कितना है हमारा, <clears throat> पाई रेडियंस के बराबर है, और 360 मतलब कितना हो जाएगा, 180 का डबल, मतलब ये हो जाएगा हमारा 2 पाई रेडियंस के बराबर। यस, एग्री कर रहे हैं सारे बच्चे, ये कन्वर्जन हम कर सकते हैं आसानी से। ऑलराइट, यस, आज हम यहाँ पर क्या क्या करने वाले हैं प्रणव, हम यहाँ पे आज जो है, आज हमारा जो टाइटल है लेक्चर का वही क्या है, angle मेजरमेंट ही है। ठीक है, तो angle को मेजर करने के लिए हम यहाँ पर कौन-कौन से यूनिट इस्तेमाल करते हैं और उनके बारे में जानकारी लेना ही हमारा आज का मेन टारगेट है। ठीक है, लेकिन एक बार कन्वर्ट करके बताओ, अगर कोई स्टैंडर्ड angle नहीं है, 36 डिग्रीज अगर किसी ने पूछ लिया कि 36 डिग्रीज को चेंज करो इनटू रेडियंस, तो भी हमें ज्यादा परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो अभी हम स्टैंडर्ड एंगल्स के लिए कर रहे थे वही एक्चुअली 36 के लिए भी करेंगे। क्या करेंगे, पाई बाय 180। ठीक है, तो जल्दी से यहां पे कैंसिलेशन करके बताओ कितने से कैंसिल हो जाता है ये। I guess 5 times cancel हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे 5 टाइम्स कैंसिल होगा और आपके उसमें यहाँ पे पाई बाय 5 रेडियंस क्रिएट होंगे। ठीक है, पाई बाय 5 रेडियन मतलब हम यहाँ पे कितने डिग्रीज की बात कर रहे हैं, पाई बाय 5 मतलब हम यहाँ पे 36 डिग्रीज की बात कर रहे हैं। और वैसे ही अगर कोई आपको बोलता है कि 40 ग्रेड का वैल्यू बताओ कितना आएगा, 40 ग्रेड का वैल्यू कितना होगा, तो ग्रेड से डायरेक्टली हमने डिग्रीज में कन्वर्ट करना सीख लिया है और डिग्रीज को रेडियन में कन्वर्ट करना सीख लिया है। ठीक है, तो यहाँ पे दो स्टेप में बेसिकली हम अपने आंसर को निकाल सकते हैं। पहले तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 40 ग्रेड को डिग्रीज में चेंज करेंगे। डिग्रीज में चेंज करने के लिए क्या मल्टीप्लाई करना पड़ता है, 9 बाय 10 मल्टीप्लाई करना पड़ता है। और जैसे ही आपने 9 बाय 10 मल्टीप्लाई किया, अब ये डिग्रीज हो गया, और डिग्रीज को रेडियन में चेंज करने के लिए क्या मल्टीप्लाई करना पड़ता है, पाई बाय 180 मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ठीक है, सो ये ओवरऑल आपका रेडियन में आंसर क्रिएट होना चाहिए। ठीक है, क्लियर हो रहा है? यस, ये भी हमारा कितना हो जाएगा, ये भी हमारा यहाँ पे कैलकुलेशन करके देखो, ये 4 से 0 से 0 कैंसिल होगा, 4 9 से 36, ये 36 ही है। ऐसा लगता है कि अलग-अलग क्वेश्चन है, लेकिन अलग-अलग क्वेश्चन है ही नहीं, because 36 degrees and 45 grade are equal. और क्योंकि ये दोनों एंगल्स आपस में इक्वल है, इसलिए रेडियन में इनका मेजर भी अगर आप निकालने जाओगे तो आपके इसमें सेम ही आंसर आएगा। <laughs> दोनों का आंसर यहां पर जो है पाई बाय 5 रेडियन ही है। ठीक है, एक और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता देता हूं, रेडियन को हम इतनी प्रायोरिटी देते हैं कि अगर बाय चांस आपको किसी क्वेश्चन में ये ऊपर कोई भी नोटेशन अगर नहीं दिख रहा तो हम उस angle को रेडियन में है ऐसा मान के चलते हैं।
अगर किसी ने यहां पे डायरेक्टली साइन पाई बोल दिया तो आप ये मत पूछना कि सर ये साइन पाई रेडियंस की बात कर रहा है या साइन पाई डिग्रीज की बात कर रहा है। अगर उसने साइन पाई लिख दिया है विदाउट एनी यूनिट तो हम उसको रेडियन में ही मानेंगे। ये वाली बात समझ में आ रही है? हमारे लिए रेडियन इतना इंपॉर्टेंट है, जैसे कि लॉग में हमने डिस्कस किया था ना, लॉग में अगर बेस नहीं लिखा है तो हम 10 मान लेते हैं बेस। वैसे ही अगर यहाँ पे angle में किसी ने यहाँ पे जो है आपका यूनिट अगर नहीं लिखा है तो हम उसको रेडियन मानते हैं। इतना हमारे लिए रेडियन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड what about this, क्या हम इसको भी कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू रेडियंस? 10 डिग्रीज 48 मिनट्स को क्या हम कन्वर्ट कर सकते हैं? जल्दी से ट्राई करें सारे बच्चे। 10 डिग्रीज 48 मिनट्स रेडियंस में कितना बनेगा? इस तरह के छोटे मोटे सवाल आपके एनसीईआरटी में आपको बहुत मिलेंगे, ठीक है। आपके रेगुलर जो इलेवंथ क्लास की कोई सी भी टेक्स्ट बुक होगी उसके अंदर आपको ये कन्वर्जन वाले बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, वहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। JEE के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस लेक्चर में हम क्योंकि फंडामेंटल्स डेवलप कर रहे हैं इसलिए ये सवाल भी करना जरूरी है, इसलिए हम कर रहे हैं, but obviously not much important for our JEE. Concepts are obviously important, questions are not. Okay okay, तो यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, हमें तो डिग्री से चेंज करने की आदत है ना, तो ये जो मिनट में लिखा हुआ है मैं इसको भी डिग्रीज में चेंज कर लेता हूं। तो मैं अगर इसको डिग्री में चेंज करना चाहता हूं तो मैं क्या बोलूंगा, आपका 48 मिनट्स मतलब 48 अपॉन 60 डिग्रीज होता है, ठीक है। 48 अपॉन 60 मतलब कितना हो जाएगा, ये कितने से कैंसिल हो रहा है, क्या ये 12 से कैंसिल हो जाएगा? ये 12 से अगर कैंसिल हो जाएगा तो ये 4 टाइम्स जाएगा और ये 5 टाइम्स जाएगा, ठीक है। इतने डिग्रीज हो गया, मतलब ओवरऑल डिग्री कितना हो गया आपके उसमें, एलसीएम लोगे तो आपके पास में 54/5 डिग्रीज है। ये जो आपके पास में 10 डिग्रीज 48 मिनट्स angle है, अगर आप केवल डिग्रीज में बात करोगे so it is 54/5 degrees. Now we can convert this degree into radian very easily, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे कन्वर्जन फैक्टर क्या है। हमारा कन्वर्जन फैक्टर है जो भी एक्स वैल्यू आपके पास में है उसके अंदर आप पाई बाई 180 मल्टीप्लाई करो, ठीक है। अगर आप पाई बाई 180 मल्टीप्लाई करते हो तो यहां पर जो है कैंसिलेशन क्या हो जाएगा, आप यहां पे देखो शायद ये 18 से पूरी तरह से कैंसिल हो जाएगा, थ्री टाइम्स कैंसिल होगा 18 से I guess, ठीक है, होना चाहिए। तो 18 यहां पे 10 टाइम्स आएगा, यहां पे 3 टाइम्स आएगा शायद, and that will give you a better value. दिखने में यहाँ पे पाई के टर्म्स में तो आपके वैल्यूज अच्छे दिखते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास में आंसर आया three pi by five, three pi by fifty, sorry three pi by fifty, okay.
क्लियर हो गया? तो हम यहां पर ऐसे गंदे गंदे से जो हमारे एंगल्स हैं उनको भी रेडियंस में रिपोर्ट कर सकते हैं, और रिवर्स काम भी हम कर सकते हैं। रिवर्स काम करने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको रेडियन में कुछ दिया है तो बड़ी आसानी इसका डिग्री मेजर भी बता सकते हो, ठीक है। बताओ यहां पर क्या हो जाएगा, टू पाई बाय फिफ्टीन रेडियंस, मतलब कितना डिग्री है जल्दी से बताओ। एबीसीडी ऑप्शन में से क्या होना चाहिए? कन्वर्जन फैक्टर इस बार उल्टा वाला इस्तेमाल करने का करना पड़ेगा, ये सुनो। अभी तक हम यहां पे डिग्री से रेडियन कर रहे थे, हम पाई बाय 180 मल्टीप्लाई कर रहे थे। अब क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 180 अपॉन पाई। 180 अपॉन पाई मल्टीप्लाई करो और जल्दी से आंसर बताओ क्या आना चाहिए। Yes everyone, alright. Chemistry के लेक्चर में ऑलरेडी पाई का इस्तेमाल, रेडियंस का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया आप लोगों ने। ऑलराइट, केमिस्ट्री और फिजिक्स ऑलरेडी बहुत तेज चलते हैं मैथमेटिक्स के कंपैरिजन में, है ना, इसलिए वहां पे बेसिक मैथमेटिक्स करके जो है इनिशियल डिस्कशंस किए जाते हैं कि यार मैथ्स में तो एक्चुअली पढ़ने में बहुत टाइम लगेगा, आप पहले हम जो हमको जो चाहिए फिजिक्स में, हमको जो चाहिए केमिस्ट्री में, उतना उतना आपको बता देते हैं, है ना। This always happens and that is a good thing. Mathematics पढ़ाने में हमें काफी आसानी हो जाती है इस वजह से। ऑलराइट, आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है 180 अपॉन पाई। सो पाई से पाई तो गया, है ना, एंड यहाँ पे आप अगर देखोगे तो ये 15 टाइम्स कितना जाएगा, है ना, 15, यहाँ पर अगर 12 टाइम्स जाएगा तो I guess आपका आंसर फिर यहाँ पे डी क्रिएट हो जाना चाहिए, ठीक है। सारे बच्चों का आ गया डी आंसर यहाँ पे। 15 आपका कितने टाइम्स जाएगा, ठीक है, अगर 30 होता तो 6 टाइम्स जाता, तो लेकिन 15 है तो ये बेसिकली 12 टाइम्स जाएगा, है ना, और फिर 24 हो जाएगा। ऑलराइट, ग्रेट। अच्छा, मतलब डी आंसर हमारा करेक्ट हो जाना चाहिए। तो आप यहाँ पे इधर से उधर कन्वर्ट करो या इधर से इधर कन्वर्ट करो, आपको यहाँ पे दोनों ही कन्वर्जन्स आते हैं करते, right. And apart from just converting the values, हमारे पास में कुछ सवाल ऐसे भी हो सकते हैं जिसके अंदर आपको लेंथ ऑफ आर्क कैलकुलेट करने के लिए बोला जाए या फिर आपको एरिया ऑफ सेक्टर कैलकुलेट करने के लिए बोला जाए, ठीक है। Let us do these two formulas also before going on with more questions, ठीक है। इसके अंदर और भी सवाल हमें करने हैं, लेकिन पहले इन दोनों का भी डिस्कशन कर लेते हैं। बहुत ही आसान डिस्कशन है, बहुत ही सिंपल डिस्कशन है, आ, क्योंकि हमें फिर से सर्कल के बारे में ये सिंपल सी बात पता है। क्या पता है हमें कि अगर हमारा आर्क का लेंथ ज्यादा है तो angle सबटेंडेड ज्यादा होगा, अगर आर्क का लेंथ ज्यादा है तो angle सबटेंडेड ज्यादा होगा, ठीक है। एंड आप लोगों ने ये फॉर्मुलेस पहले पढ़े हुए होंगे, कुछ कुछ बोर्ड्स में होते हैं फॉर्मुलेस दसवीं क्लास में, कुछ बोर्ड्स में नहीं होते हैं, ठीक है। अगर आपके क्लास में, अगर आपके बोर्ड्स में अगर ये फॉर्मुलेस पहले से थे तो आपको काफी रिलेट करते आ रहा होगा। Length of arc is equal to R into theta, लेकिन यहां पर जो थीटा होता है फॉर्मूले के अंदर वो कौन सा होता है, रेडियंस में होता है। यहां पर जो थीटा होता है वो रेडियंस में होता है, ठीक है। तो इसका एक बार फॉर्मूला जनरेट करके देखते हैं यूजिंग दिस स्टेटमेंट अगेन कि अगर आपके पास में लेंथ ऑफ आर्क ज्यादा है तो angle सबटेंडेड भी ज्यादा है। मतलब अगर मैं दो अलग अलग लेंथ लेता हूं यहां पे, length of arc A B और लेंथ ऑफ आर्क ए सी, तो इनका जो रेशो है ये इनके angle सबटेंडेड के बराबर ही होगा। मतलब ए बी कितना angle सबटेंड कर रहा है, तो ए बी यहां पे angle सबटेंड कर रहा है थीटा के बराबर, और ए सी कितना angle सबटेंड कर रहा है, ए सी यहां पर angle सबटेंड कर रहा है ए ओ सी के बराबर, ठीक है। थीटा angle यहां पे ऑलरेडी बना हुआ था तो मैंने थीटा लिख लिया। हम यहां पर ऑब्वियसली जो angle अब लेना चाहते हैं वो रेडियंस में ही लेना चाहते हैं। इसके पहले आपने नोटिस किया होगा कि हमने जो डेरिवेशन किया था जिसमें हमें, अ, pi radians is equal to 180 degrees का रिलेशन मिला था, वहां पर हमने दोनों एंगल्स को अलग-अलग यूनिट में सब्स्टिट्यूट किया था। लेकिन क्वेश्चन सॉल्व करते समय, समय हम ऐसा नहीं करते हैं। हमने अलग-अलग यूनिट वहां पे इसलिए सब्स्टिट्यूट किए थे because we wanted to relate those two units. लेकिन आपको कोई भी अगर सवाल सॉल्व करना है, ठीक है, जैसे कि यहां पर एक इक्वेशन लिखी हुई है, सो हम यहां पर अगर रेशियोज लिख रहे हैं तो हम ऊपर भी रेडियंस में लिखेंगे, नीचे भी रेडियंस में लिखेंगे। ऊपर भी लेंथ अगर आपने यहां पर जो है मीटर्स में लिखी है तो नीचे भी मीटर्स में लिखते हैं। यहां पर कभी भी जो है हम अलग-अलग यूनिट्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं, ठीक है। ऑलराइट, सो ऊपर मैंने यहां पे थीटा रेडियंस में लिखा है, नीचे भी मैं थीटा रेडियन में ही लेना चाहता हूं। लेकिन अगर मुझे यहां पे रिलेशन डेवलप करना है तो बेटर होगा कि मैं यहां पे जो एसी आर्क ले रहा हूं वो एक नोन आर्क ले लूं। तो नोन आर्क में कौन सा ले सकता हूं? यहां पर अभी तो मैंने ये एक रैंडम सा एक आर्क लिया हुआ है जिसका लेंथ एल है, ठीक है। तो लेंथ ऑफ ए बी कितना है, बेसिकली एल के ही बराबर है। लेंथ ऑफ ए बी एल के बराबर है। मैं यहां पर जो ए सी ले रहा हूं वो बहुत ही स्टैंडर्ड एक लेंथ ले रहा हूं विच इज आर. क्यों? क्योंकि अगर मैं लेंथ ऑफ आर्क आर के बराबर कर देता हूं तो मेरा जो angle सबटेंडेड होता है वो 1 रेडियन के बराबर हो जाता है। तो ये मेरा रिलेशन जनरेट करने में हेल्प करेगा, ठीक है। So we are doing that. हम यहां पर क्या कर रहे हैं, अपना जो लेंथ ऑफ एसी है वो यहां पे आर सिलेक्ट कर रहे हैं ताकि यहां पर भी मुझे क्या लिखते आ जाए, यहां पर मुझे 1 रेडियन लिखते आ जाए। एओसी का वैल्यू यहां पे एकदम से 1 रेडियन हो जाएगा। And now if you just cross multiply, हमारे पास में रिलेशन आ जाता है which is L is equal to L is equal to theta into R. But always remember कि यहां पर थीटा कैसा है, आपका रेडियंस में है। थीटा कैसा है, रेडियंस में। फॉर्मूला इस्तेमाल करते समय अगर आप गलती से भी डिग्री में इस्तेमाल करोगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये गलती नहीं करनी है, आपको यहां पर रेडियंस में फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। लेंथ ऑफ आर्क निकालने का कितना छोटा सा और सुंदर सा फॉर्मूला है, L is equal to theta into R. ये फॉर्मूला अगर आपने अच्छे से लगाया नहीं है तो एक बार लगा के देखो। अगर आपको यहां पर एंटायर सरकमफरेंस का जो है लेंथ निकालना है, सर्कल का जो सरकमफरेंस है, है ना, पूरा पैरामीटर जो है सर्कल का, अगर आपको फाइंड करना है तो आपका आर्क धीरे धीरे बड़ा होते जा रहा है, ठीक है। जो आपका आर्क पूरा का पूरा सर्कल कवर कर लेगा तो आपका angle सबटेंडेड कितना हो जाएगा, 360 डिग्रीज हो जाएगा। आपका angle सबटेंडेड कितना हो जाएगा, 360 डिग्रीज हो जाएगा। लेकिन डिग्रीज में नहीं लिखना है यहाँ पे, आपको यहां पर जो थीटा डालना है वो क्या डालना है, आपको यहां पर थीटा डालना है इन रेडियंस। तो 360 डिग्रीज मतलब कितना रेडियंस होता है, 360 डिग्रीज मतलब कितना रेडियन होता है, 360 डिग्रीज मतलब आपका 2 पाई रेडियंस होता है। तो वहां पे 2 पाई डाल दोगे तो आपका एक्चुअली फॉर्मूला बन जाएगा। दिख रहा है आपको? आप अगर थीटा की जगह 2 पाई डाल दोगे तो यहां पर हो जाएगा 2 पाई आर.
ठीक है, सो ये अच्छी बात है। ये वाले फॉर्मूले के अंदर थीटा रेडियंस में होता है, उसका एक तरीके से रियलाइजेशन है ये। यहां पे आपका जो एंटायर लेंथ ऑफ सर्कमफरेंस है सर्कल का, वो 360 आर नहीं होता है, वो 2 पाई आर होता है। ठीक है, ऑलराइट, ग्रेट। चलो तो हमें एक फॉर्मूला पता चला यहाँ पे लेंथ ऑफ आर्क का, कभी भी अगर जरूरत पड़ेगी तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और वैसे ही एक और फॉर्मूला यहाँ पे पता करते हैं for the area of the sector. Area of the sector अगर आपको यहाँ पे निकालना है area of the sector, let से आपको यहाँ पे एरिया निकालना है इस पर्टिकुलर, uh, जो है सेक्टर का, जो थीटा angle सबटेंड कर रहा है, जो थीटा angle यहां पे सबटेंड कर रहा है उस सेक्टर का आपको यहां पे एरिया फाइंड करके बताना है। तो ये भी फिर से कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप यहां पे फिर से उसी आइडिया का इस्तेमाल करो कि लेंथ ऑफ आर्क अगर आप बढ़ाते जाओगे तो आपका सेक्टर का एरिया भी बड़ा होते जाएगा। अगर आप लेंथ ऑफ आर्क बढ़ाते जाओगे तो आपका सेक्टर का एरिया भी बड़ा होते जाएगा। अगर आप लेंथ ऑफ आर्क बढ़ा रहे हो तो आपका angle सबटेंडेड भी बढ़ रहा है, मतलब आप angle सबटेंडेड जितना बढ़ाते जाओगे उतना आपका जो है एरिया बढ़ते जाएगा। ये भी बात बोलूंगा तो बिल्कुल सही है, जितना ज्यादा आपका सेक्टर का angle सबटेंडेड है उतना ही ज्यादा आपका जो है एरिया ऑफ द सेक्टर है। ठीक है, यहां पे अगर मैं एक डी के साथ में एक नया सेक्टर बनाता हूं तो यहां पर एओडी एक ज्यादा एरिया वाला आपका सेक्टर होगा। तो यहां पर बिल्कुल ही एक्सट्रीम केस ले लेते हैं। फिर से आपको अगर यहां पर इसको रेडियस को रोटेट करने की परमिशन है तो इसको रोटेट करते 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 वापस किस पे ले आओ, ओए पे ही ले आओ। आप अगर इसको रोटेट करते करते ओए पे ही ले आओगे तो आप मतलब यहां पे जो सेक्टर क्रिएट कर रहे हो वो तो आपने पूरा सर्कल ही ले लिया। तो आप अगर यहां पे angle सबटेंडेड देखोगे in that case, in that case आपका जो angle सबटेंडेड आएगा जहां पर आपने पूरा सर्कल ही ले लिया है, वो लिमिटिंग केस कौन सा है, 2 पाई angle सबटेंडेड वाला। अगर आपने यहां पे 2 पाई angle सबटेंड किया है तो उस सेक्टर का एरिया कितना होता है, ठीक है, लिमिटिंग केस है, ज्यादा दिल पे मत लेना। तो सेक्टर का एरिया हमारे पास में पाई आर स्क्वायर होता है। ठीक है, this is the easiest way to actually understand this formula. इसके लिए अलग से डेरिवेशन वगैरह भी डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन यहां पर अगर हमें रियलाइज हो रहा है तो इससे बड़ी बात क्या है, है ना, इससे बढ़िया बात है नहीं कुछ। मैं अगर यहां पे देख रहा हूं कि मेरा angle अगर बढ़ाता हूं तो एरिया बढ़ता है, तो मैंने देख लिया कि लिमिटिंग केस क्या है। अगर मैं यहां पे angle बड़े से बड़ा लेना चाहता हूं तो कितना angle ले लिया मैंने, पूरा का पूरा 360 डिग्रीज ही ले लिया। 360 डिग्रीज ले लिया मतलब मैंने यहाँ पे 2 पाई रेडियंस का यहां पर एक आर्क सोचा है। 2 पाई रेडियंस का जो मेरे पास में आर्क है उसका एरिया ऑलरेडी मुझे पता है कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, क्योंकि पूरा सर्कल ले लिया मैंने। तो अब अगर मैंने थीटा ही लिया है तो उसी के करस्पॉन्डिंग मेरा यहां पर अब आंसर जनरेट होना चाहिए। तो यहां पे फिर से यूनिटरी मेथड हम लगाते हैं, थीटा ऊपर जाएगा मल्टीप्लीकेशन में, 2 पाई से डिवाइड होगा। सो पाई आर स्क्वायर के अंदर थीटा जाएगा मल्टीप्लीकेशन में और 2 पाई से डिवाइड होगा। पाई पाई कैंसिल करो, आपका इसमें आंसर जो निकल कर आ रहा है फॉर थीटा angle एरिया वो कितना आता है?
एरिया ऑफ सेक्टर हो जाएगा आपका half of theta R square. Again आपको पता होना चाहिए कि यहां पर थीटा जो डल रहा है वो किसमें है, वो रेडियंस में है। अगर आप यहां पे रेडियंस में angle नहीं डालोगे तो आपका गलत आंसर आएगा, ठीक है। तो apart from the relation between the different units, जैसे कि हमने यहाँ पे डिग्री और ग्रेड में रिलेशन देखा, हमने डिग्री और रेडियन में रिलेशन देखा, हमने रेडियन को समझने की कोशिश करी, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that आपको ये जो दो फॉर्मूलेस बताए हैं ये भी आज के लेक्चर में पता कर लेना चाहिए, अपने शॉर्ट notes में लिख लेना चाहिए, ठीक है। जल्दी से इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं ताकि आपको इनको इस्तेमाल करके और कॉन्फिडेंस आ जाए। इस क्वेश्चन का आंसर बताएं सारे बच्चे। यस, कितनी देर की क्लास बची है? बस यहाँ पे कुछ सवाल करते हैं और फिर क्लास को एंड करेंगे। ऑलरेडी हमारा जो स्लॉट है वो तो यहाँ पे एंड हो गया क्योंकि डेढ़ घंटे का हमारा स्लॉट होता है, बट नॉनदलेस यहाँ पर जल्दी जल्दी अगर सवाल कर लोगे, इनके आंसर जल्दी बता दोगे तो आपकी क्लास जल्दी खत्म हो जाएगी। If the arcs of same length in two circles subtend angles 65 degree and 110 degree at the center, then find the ratio of the radii. ठीक है, तो एक बार ट्राई करते हैं। आपके इसमें दो अलग अलग सर्कल हैं, एक छोटा सर्कल है, एक बड़ा सर्कल है, ठीक है। जब आप यहां पे सेम लेंथ के आर्क कट करते हो, अगर आपने यहां पे let us say A B arc cut किया है, है ना, जिसका लेंथ आपके पास में यहां पे एल के बराबर है, और इतना ही आपने अगर यहां पे कट किया है, ठीक है, लेकिन मुझे जो है और बड़ा बनाना चाहिए क्या आर्क, पता नहीं, चलो, और एक आपने उतना ही लेंथ का आर्क यहां पे कट किया है, ठीक है, जिसका लेंथ फिर से एल के ही बराबर है, लेकिन इसका नाम लेटर से सी डी रख देते हैं। तो जब आप बड़े सर्कल में आर्क कट करोगे तो उसका angle सबटेंडेड रिलेटिवली छोटा आएगा, है ना, और अगर आप छोटे सर्कल में एल लेंथ का आर्क कट करोगे तो ये ज्यादा कवर कर लेगा ना। इस बार आप वही रस्सी वाला थॉट लेके चलो, अगर आपकी रस्सी कांस्टेंट लेंथ की है तो यहां पर छोटे सर्कल के ऊपर वो ज्यादा सरकमफरेंस का परसेंटेज कवर कर लेगा, और यहां पर जो है बड़े सर्कल के अंदर percentage of circumference covered will be less, ठीक है। तो हम यहां पे सीधे सीधे बोल सकते हैं कि आपका जो पहले वाले सर्कल के अंदर angle सबटेंडेड होगा वो छोटा होगा, थीटा वन आपका छोटा होगा अगर आपका R one, sorry theta one आपका बड़ा होगा अगर आर वन आपका छोटा है तो। अगर आर वन आपका छोटा है are to से तो angle सबटेंडेड थीटा वन बड़ा होगा as compare to theta two, ठीक है। अगर यहां पर थीटा टू है और ये are to है तो बात समझ में आ रही। बट वैसे यहां पर जो है ये अलग से सोचने की जरूरत नहीं थी क्योंकि यहां पर जो कंडीशन दी है वो काफी अच्छी है। यहां पर कंडीशन दी है कि हमारे पास में जो लेंथ ऑफ आर्क से वो इक्वल है, तो हम यहां पर छोटे वाले सर्कल के लिए लेंथ ऑफ आर्क का फॉर्मूला अप्लाई अगर करेंगे तो फॉर्मूला क्या है, लेंथ ऑफ आर्क का R into theta. Length of arc का फॉर्मूला कितना है, आर इंटू थीटा। तो यहां पे आर इंटू थीटा का कॉम्बिनेशन क्या बनने वाला है, R one theta one.
और वैसे ही लेंथ ऑफ आर्क का अगर मैं फॉर्मूला अप्लाई करता हूं बड़े सर्कल के अंदर तो ये कितना बनता है, आर टू थीटा टू। दोनों यहां पे इक्वल है, ऐसा दिया हुआ है। मतलब यहां पर हमारा जो रिलेशन बनेगा वो कैसा बनेगा, हमारा रिलेशन बनेगा R one theta one is equal to R two theta two. अब यहां पर एंगल्स हमें दिए हुए हैं, लेकिन एंगल्स हमें दिए हैं यहां पे डिग्रीज में, जबकि इस फॉर्मूले के अंदर मैंने आपको बोला था कि हम एंगल्स लगाते किसमें हैं, रेडियंस में हम अपने एंगल्स को सब्स्टिट्यूट करते हैं। So let us use that idea, है ना। हालांकि यहां पर आप अगले स्टेप में उसको कैंसिल कर दोगे, it will not be that important, लेकिन यहां पे कुछ भी गलत नहीं लिखना चाहिए हमने, हमेशा सही लिखो, फिर भले उसकी जरूरत नहीं तब भी लिखो, ठीक है। तो यहां पर जो आपका पहला angle है, पहला angle आपका कितना है, जो बड़ा वाला angle है, छोटा आपका रेडियस है तो angle बड़ा है, मतलब आपका जो थीटा वन है वो कितना बनेगा, थीटा वन आपका 110 डिग्री बनेगा, लेकिन डिग्री में क्योंकि डालना नहीं है तो पाई बाय 180 मल्टीप्लाई करके इसको रेडियंस कर दो। और R2 के साथ में आएगा थीटा टू, आर टू क्योंकि आपका बड़ा है तो angle सबटेंडेड एक्चुअली छोटा हो जाएगा। छोटा वाला वैल्यू कितना दिया है यहाँ पे, 65 दिया है, ठीक है। लेकिन ये भी हम किस में कन्वर्ट करेंगे, पहले रेडियन में कन्वर्ट करेंगे और फिर अपनी इक्वेशन क्रिएट करेंगे। जैसे कि मैंने यहां पर बोला था कि इस क्वेश्चन में आपको जो है जरूरत नहीं पड़ रही है कन्वर्जन की, लेकिन तब भी हमने करना चाहिए बिकॉज सही चीज तो सही होती है। हो क्या रहा है कि आपका कन्वर्जन फैक्टर पूरी तरह से यहां पे कैंसिल हो रहा है एंड आपको यहां पर निकालना क्या है, आपको यहां पर रेशियो ऑफ रेडियाई निकालना है। तो आपका R1 upon R2 basically कितना हो जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहां पर R1 R2 जो हमने नाम दिए हैं, चलो यहां पर समझ जाते हैं कि R1 R2 क्या है, ठीक है। R1 R2 का जो रेशियो यहां पर निकल कर आना चाहिए, हो सकता है कि बच्चों का आंसर रेसिप्रोकल आए क्योंकि मैंने यहां पर जो है उल्टा कर दिया, ठीक है। हमारा आंसर 65 अपॉन 110 आ रहा है, जिसको सिंप्लीफाई करके अगर आप 5 से कैंसिल करते हो तो यहां पर आपके इसमें कितना हो जाएगा, नीचे 22 हो जाएगा 5 से कैंसिल करके, है ना, एंड ऊपर 5 से कैंसिल करके आपके उसमें 13 आएगा। कुछ बच्चों को यहाँ पे 22 अपॉन 13 आया होगा क्योंकि आ, मैंने यहाँ पर जो है थीटा वन थीटा टू चेंज कर दिया है, ठीक है। मैंने थीटा वन एक्चुअली बड़े वाले को बोल दिया, थीटा वन मैंने आ, किसको बोल दिया है, 110 डिग्री को, और इसी के करस्पॉन्डिंग मैंने फिर रेडियस वन ले लिया है, और आपका जो थीटा टू मैंने मान लिया है वो छोटा वाला मान लिया है, जिसके करस्पॉन्डिंग मैंने यहाँ पे आर टू ले लिया है, ठीक है। आपका आंसर अगर रेसिप्रोकल आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं। आई होप सारे बच्चों को यहाँ पर क्लियर है कि हमारा जो रेशो है। अब यहाँ पर थीटा वन थीटा टू बेसिकली जो है, वैसे तो हम किसी को भी बोल सकते थे, लेकिन यूजुअली क्या होता है, पहले जो angle बोला है उसको थीटा वन बोल दी, पहले जो angle बोला है वो थीटा वन, दूसरे जो बोला है उसको थीटा टू, है ना। अगर हम उस चीज को मानते तो मैंने उल्टा माना है, मैंने पहले वाले को थीटा टू बोल दिया है और दूसरा जो यहाँ पे स्टेटमेंट में मेंशन है उसको मैंने थीटा वन बोल दिया है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप यहाँ पे सही तरीके से मानते तो आपको यहाँ पे बस 22 अपॉन 13 आंसर आ रहा होता। ऑलराइट, नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे एक सवाल ये भी हो जाए। The circular wire of radius 7 centimeter is cut and bent again into an arc of a circle of radius 12 centimeter. Then find the angle subtended by arc at the center of the circle.
ये हमें यहां पे अब फाइंड करके दिखाना है, ठीक है। The circular wire of radius 7, circular wire of radius 7 मतलब पूरा का पूरा एक सर्कल है जिसका रेडियस 7 के बराबर है। तो फिर अगर मैं लेंथ ऑफ वायर की बात कर रहा हूं तो लेंथ ऑफ वायर तो कितना हो जाएगा इस केस में, 2 पाई आर हो जाएगा, मतलब 14 पाई आपका यहां पे वायर का लेंथ है। फिर आपने क्या किया है, आपने इस वायर को बेंड किया है, आपने बेसिकली इस वायर को कट कर दिया एक जगह से, लेट से आपने यहां से इस वायर को कट कर दिया और ऐसा ओपन कर दिया। तो कट करके अगर आप ओपन करोगे तो आपका लेंथ ऑफ वायर थोड़ी ना चेंज हो जाएगा, लेंथ ऑफ वायर तो आपका 14 पाई ही रहने वाला है, ठीक है। लेकिन आपने इसको बेंड किया एक ऐसे सर्कल के आर्क में जिसका रेडियस, जिसका रेडियस बेसिकली आपका 12 यूनिट्स के बराबर है। तो रेडियस अगर आपका 12 है, आपने अगर बड़े रेडियस का आर्क यहां पे क्रिएट करने की कोशिश की है तो आप यहां पर जो है पूरा का पूरा ऑब्वियसली सर्कल कंप्लीट नहीं कर पाओगे, आपको यहां पे लेंथ छोटी पड़ेगी, आर्क क्रिएट होगा यहां पे बस। तो आपको बताना है कि ये आर्क जो आप अब यहां पे क्रिएट कर रहे हो ए बी, ये इस नए सर्कल के सेंटर पे कितना angle सबटेंड कर रहा होगा, ये angle आपको यहां पे फाइंड करके बताना है। तो फिर से आपका सवाल काफी आसान है, हम यहां पर देख पा रहे हैं कि यार लेंथ ऑफ आर्क जो है वो तो मेरा चेंज होने वाला नहीं है ना, लेंथ ऑफ आर्क तो यहां पे जो है, अ, 14 पाई ही रहने वाला है। और अगर मैं यहां पे आर के रिस्पेक्ट में अपना फॉर्मूला स्टडी करता हूं तो मेरा फॉर्मूला क्या है, मेरा फॉर्मूला ऐसा कुछ है कि L is equal to theta into R, L is equal to theta into R, L की वैल्यू कितनी है मेरे पास में 14 पाई, और आपका जो आर है वो कितना है नया वाला 12 के बराबर है as given in the question. तो आपके पास में यहां पर आ जाता है कि थीटा का वैल्यू कितना होना चाहिए, ऑब्वियसली किसमें आया है, ये रेडियंस में आपका निकल कर आया है, ठीक है। आप यहां पे 2 से कैंसिल कर सकते हो, सेवन पाई बाय सिक्स आपका यहां पर angle बना है। तो बस अब आपको यहां पे जल्दी से सोच के बताना है, ढूंढ के बताना है कि ये कितना हो गया है, ये angle कितना हो गया है। तो आपको यहां पर जो है ऑप्शंस डिग्रीज में दिए हुए हैं, तो आप इस रेडियन को डिग्री में चेंज कर लो, है ना। तो थीटा अगर मैं डिग्रीज में रिप्रेजेंट करना चाहता हूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहां पे 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो पाई पाई तो आपका कैंसिल हो जाएगा, 6 से आप यहां पे कैंसिल करोगे तो ये 30 हो जाएगा एंड आपका ओवरऑल डिग्रीज में आंसर आ जाएगा 210 डिग्रीज, ठीक है। सो यहां से हमें फिर से अपना फॉर्मूला इस्तेमाल करने का मौका मिला और कन्वर्जन भी करने का मौका मिला, ठीक है। हमें रेडियन से डिग्रीज में, डिग्रीज से रेडियन में कन्वर्ट करते आना चाहिए। हमें इस तरह के जो L is equal to theta R, area is equal to half of theta R square, ये वाले फॉर्मुलेस भी इस्तेमाल करते आना चाहिए। Let us do one more question. Find the area swept by the minute hand of a clock of length 6 centimetre in 20 minutes. 20 minutes के अंदर आप कितना एरिया स्वाइप होते हुए यहां पे पाओगे, जल्दी बताएं सारे बच्चे। यस, छुट्टी दे दें, ऑलराइट, छुट्टी दे देते हैं जल्दी से। एक क्वेश्चन और कर लो, चलो एक क्वेश्चन और कर लो, फिर छुट्टी दे देंगे, फिर सो जाना सारे बच्चे, ठीक है। लेकिन सोएंगे नहीं बच्चे यहाँ पे, है ना, उसके बाद में टाइम पास करेंगे, है ना, कि फेसबुक पे क्या चल रहा है, इंस्टाग्राम पे क्या चल रहा है, है ना, एंड अगर बहुत ज़्यादा टाइम है तो न्यूज़ में क्या चल रहा है, है ना, कोरोना की क्या खबर है, सारी खबरें लेंगे, उसके बाद आराम से एक बजे दो बजे सोएंगे, है ना। लेकिन क्लास यहाँ पे जल्दी खत्म कर देते हैं, no doubt in that, class तो खत्म कर ही देते हैं। Uh, find the area swept by the minute hand uh, of a clock of length 6 centimeter uh, in 20 minutes, ठीक है। तो इनिशियली आपका अगर मिनट हैंड 12 पे था तो 20 मिनट्स में वो कहाँ चला जाएगा, 20 मिनट्स में वो 4 पे आ जाएगा। तो आपके पास में यहाँ पर बेसिकली एक एरिया स्वाइप हो रहा है, ऐसा फील आएगा, है ना। ये जो एरिया आपका स्वाइप हो रहा है ये एक सेक्टर की तरह क्रिएट कर रहा है अपना फिगर, और इस फिगर का बेसिकली आपको एरिया फाइंड करके बताना है, ठीक है। तो एरिया कितना होता है, एरिया होता है आपका half of theta R square. Tell me कि यहां पर आपका थीटा कितना है और आर कितना है, आपका आंसर आ जाएगा। रेडियस तो यहां पर दिया हुआ है ना आपको 6, है ना, यहां पर आपका length of minute clock clock जो है वही तो यहां पर आपका रेडियस जैसा फील होगा। अगर आप इस सेक्टर को जो है ट्रेस कर रहे हो तो आपका रेडियस यहां पे कितना मानना पड़ेगा, 6 मानना पड़ेगा, तो 6 का स्क्वायर हो जाएगा। और थीटा कितना angle हमने डिसाइड किया था, हमने बोला था कि दो दो डिजिट्स के बीच में 12 और वन, वन के बीच में, 1 और 2 के बीच में, 2 और 3 के बीच में 30 30 डिग्रीज होते हैं। तो अगर मैं यहां पर देखता हूं तो मेरे पास में कितने डिग्रीज कंप्लीट हो गए हैं, मेरे पास में टोटल 120 डिग्रीज कंप्लीट हो गए हैं। यस और नो, 120 डिग्रीज। 12 से लेके 4 तक आपके 4 डिवीजन है, हर डिवीजन 30 डिग्रीज का है, मतलब टोटल आपका यहां पर जो सेक्टर है वो कितने का हो गया है, 120 डिग्रीज का हो गया है। लेकिन यहां पर मैं डिग्रीज में वैल्यू सब्सटीट्यूट नहीं कर सकता, मुझे ये जो 120 डिग्री मिल रहा है इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा into radians by multiplying it with pi by 180। तो पाई बाय 180 से अगर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हो तो आपको पहले यहाँ पे कैंसिलेशन के बाद में क्या मिलता है, रेडियंस में आपको मिलता है आंसर कितना, 2 pi by 3, and this is the expression that you need to satisfy here, है ना। यहाँ पर आपको 2 पाई बाय 3 सेटिस्फाई करवाना है, तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा और आपको यहाँ पे कितना मिल रहा है, 36 मिल रहा है। सो पाई इंटू 36 अपॉन 3 मतलब 12 पाई आपका यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। 12 pi is the final answer. Yes, alright, बहुत ही बढ़िया बात है। तो इसी के साथ में ऐसा करते हैं, अगला वाला जो क्वेश्चन है ये आप होमवर्क में कर लें सारे बच्चे, and we will discuss this in tomorrow's lecture. But कल का लेक्चर बच्चों आपका कुछ अलग ही लेवल पे इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज का लेक्चर तो बहुत बेसिक था, यहाँ पर हमने angle मेजरमेंट्स को जो है अच्छे तरीके से समझने की कोशिश की है। आप यहाँ पे अपना जो बोर्ड्स वाला बुक है या फिर जो आपके पास में यहाँ पे एग्जाम्पलर होगा, आपने अगर नेट से डाउनलोड नहीं किया है तो अभी भी आप एनसीईआरटी एग्जाम्पलर नेट से डाउनलोड कर सकते हैं, एंड उसके अंदर के आपके angle मेजरमेंट के जो क्वेश्चंस हैं उनको आप सॉल्व डेफिनेटली अब कर पाओगे, ठीक है। JEE में ऑब्वियसली आपको एक्सप्लिसिट क्वेश्चंस इतने बेसिक टॉपिक पे नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। लेकिन क्या ये पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं था?
पढ़ना तो जरूरी है, है ना, क्योंकि आपके पास में यहाँ पर जो भी एंगल सब आगे चल के आने वाले हैं वो ऐसे ही आने वाले हैं, ठीक है। Pi by three, two pi by three, है ना, इलेवन पाई बाई एटीन, इस तरह से दिखने वाले एंगल्स आने वाले हैं, ठीक है। तो इसकी समझ बेसिकली हमें आज के लेक्चर में आई है। यहाँ पर इस तरह से अगर angle लिखे हुए हैं और हमें अगर समझ में नहीं आ रहा तो हम इनको बहुत ही जल्दी डिग्रीज में चेंज करके समझ सकते हैं, या फिर हम इनको इतने अच्छे तरीके से पढ़ लें कि हमें इनको देख के अनकंफर्टेबल फील ना हो। साइन पाई बाई थ्री देखते समय हमें पता होना चाहिए कि हम यहाँ पे क्या वैल्यू बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। So that is why today's lecture was important, but today's lecture was very basic as compare to the JEE preparation that we are doing, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर में यहाँ पे हम जो सीखने वाले हैं फंडा, एक बार फिर से आपको आइडिया दे देता हूं। हम नेक्स्ट लेक्चर में हमारी trigonometry को अब एक सर्कुलर सिस्टम में विजुअलाइज करने वाले हैं। लेक्चर वन में हमने देखा था कि हमारे पास में कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकल कर आए हैं, जहां पे हमने राइट एंगल ट्रायंगल के साइड्स के रेशियो की मदद से छह अलग अलग ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज डिफाइन किए हुए हैं, sine, cos, tan and cosec, secant and cot. वो चेंज नहीं होने वाला है। अभी भी हम यहाँ पे कल के लेक्चर में यही रेशियोज फिर से पढ़ने वाले हैं, लेकिन एक नए नजरिए के साथ में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। एंड वो आगे चल के आपको बड़े ही अमेजिंग तरीके से अलाइड angle की तरफ ले जाएगा। Allied angle is the fourth lecture that we will be discussing, and वहां से आपकी कहानी फिर अब बहुत तेजी से आगे बढ़ेगी, ठीक है। उसके बाद में आपके पास यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मुलेज आने वाले हैं, तो मेक श्योर कि आप यहाँ पे अपनी शॉर्ट notes की अगर आपने अभी भी नोटबुक रेडी नहीं करी है तो उसको रेडी करना स्टार्ट कर दें, ठीक है। End of the end of the course जो हमारे यहाँ पे trigonometry का चल रहा है, एंड ऑफ द प्लेलिस्ट, जब यहाँ पे पूरी प्लेलिस्ट क्रिएट हो जाएगी, आपके पास में एक शॉर्ट नोट होना चाहिए। अगर नहीं है तो आपको trigonometry डिफिकल्ट लगेगा, इसमें कोई दो राय है ही नहीं, ठीक है। trigonometry बच्चों को डिफिकल्ट लगता है क्योंकि वो उतने सारे फॉर्मुलेस को समेट नहीं पाते हैं। उनको लगता है कि trigonometry में तो सर बताए ही जा रहे हैं, सर खत्म ही नहीं कर रहे हैं, सर लेक्चर वन हो गया, टू हो गया, टेन हो गया, ट्वेल्व हो गया, फिफ्टीन लेक्चर, कितने लेक्चर हो गए सर, <laughs> समझ रहे हो? इतने सारे आपने सर जेपीपीज भी दे दिए सॉल्व करने के लिए, इतने सारे आपने फॉर्मुलेस बता दिए, ये तो बहुत बड़ा चैप्टर हो गया। चैप्टर बड़ा है, लेकिन आप अगर अपने फॉर्मूले बुक क्रिएट करना स्टार्ट कर दोगे, you will have the idea कि यार कितना बड़ा है। जब आपके उसमें वो आइडिया होगा तो आपको उतना बड़ा नहीं लगेगा, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप ये काम करना स्टार्ट कर दें अगर आपने नहीं किए हैं तो। और आपने अगर यहाँ पे लेक्चर्स को रेगुलरली फॉलो करना स्टार्ट नहीं किया या फिर आप बीच बीच में अगर जो है कुछ ना कुछ स्किप कर रहे हो तो बहुत बुरी बात है, ठीक है। आप यहाँ पर रेगुलर हो जाए, क्योंकि आपको यहाँ पर जो JEE का पूरा एक जर्नी है, है ना, इसको बेसिकली एक माउंटेन क्लाइंबिंग की तरह विजुलाइज करना चाहिए, ठीक है। आप अगर यहाँ पर एक गाइड के साथ में, है ना, जैसे मैं अगर आपको माउंटेन क्लाइंब करने में लेटर से हेल्प कर रहा हूँ लेटर से, ठीक है, तो अगर आप गाइड को, है ना, यहाँ पर बोल रहे हो कि हाँ चलो सर हम आपके साथ में चलेंगे, है ना, लेकिन गाइड तो चल रहा है, आप उसके पीछे पीछे चलना स्टार्ट किया आपने, लेकिन एक दिन आपने बोला नहीं अब मैं सो रहा हूँ थोड़ा सा ज़्यादा, भाई गाइड आपसे आगे निकल गया।
गाइड आपसे आगे निकल गया है, आपको वापस जो है कैचअप करने में दिक्कत हो जाएगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी आपको कैचअप करने में, ठीक है, और फिर खो जाओगे, है ना। आपको पहाड़ चढ़ना था लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप, आप आगे कैसे बढ़ोगे, ठीक है। तो यहाँ पे लेक्चर्स मिस करने पे ये ये दिक्कत होती, ठीक है, कि आपने गाइड तो सिलेक्ट कर लिया है कि हाँ यार ये ये पर्सन है जो हमें यहाँ पे माउंटेन के टॉप पे ले जाएगा, ये करवाएगा हमारा सिलेक्शन, ठीक है, और फिर फॉलो करना ही छोड़ दिया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पर दिक्कत क्या है कि आपके पास में एक गाइड नहीं है, आपके पास में मल्टीपल गाइड्स हैं, क्योंकि हर सब्जेक्ट में आपको स्पेशलिटी चाहिए होती है, ठीक है। तो हर एक एजुकेटर की अपनी अपनी स्पेशलिटी है, ठीक है। आपको यहाँ पे सभी का हेल्प लेना है और सभी के साथ में आगे बढ़ना है, ठीक है। किसी भी लेक्चर को अगर आप मिस कर रहे हो तो मेक श्योर कि आप उसको अगले लेक्चर के पहले देख लो। हो सकता है कि आपके घर में मेहमान आ गए, वैसे अब मेहमान आएंगे नहीं शायद क्योंकि कोरोना का टाइम चल रहा है, ठीक है, लेकिन कुछ भी हो गया आपको फॉर सम रीजन लेटर से आप ही जो है थोड़े से तबीयत ठीक नहीं है आपकी, आप इस वजह से नहीं देख पा रहे हो, ठीक है। तो आप कोशिश करो कि अगले दिन का लेक्चर होने के पहले आपने जो मिस किया है उसको देख लें, ठीक है। वैसे तो आपने एक कदम हमसे आगे चलना चाहिए, जो हमने यहां पर पढ़ा दिया है आपको उसकी प्रैक्टिस भी साइड बाय साइड करनी है, लेकिन आप अगर वो नहीं कर पा रहे हो एटलीस्ट लेक्चर आपने यहाँ पे जो है मिस नहीं करना है। इस बात को अगर आप जो है फुल टाइम प्रायोरिटी में रख के आगे बढ़ते रहोगे तो आपकी JEE की तैयारी कब चालू होगी कब खत्म होगी, है ना, आपको पता नहीं चलेगा। ऑलराइट, चलो, और आपको अगर यहाँ पे सारे लेक्चर्स देखना है live daily dot M E slash JEE link के ऊपर सारे के सारे आपके लेक्चर्स हैं। आपको अगर सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे आना है then you are most welcome, क्योंकि हमारी वहाँ पे जो है बैचेस चल रही हैं और साथ ही साथ वहाँ पे लाइव एनवायरनमेंट होता है जहाँ पर आपके साथ में डिस्कशन करके सारे जो है टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं एंड आप वहाँ पर जो है आपके टेस्ट होते हैं, वहाँ पर डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं। There is everything that any student any JEE aspirant will ever need, ठीक है, and even more than that, क्योंकि यहाँ पर एक ग्रुप ऑफ एजुकेटर नहीं है, आपके इसमें मल्टीपल ग्रुप ऑफ एजुकेटर्स हैं। तो आप यहाँ पे मान सकते हो कि अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करो तो आप बेसिकली यहाँ पे क्लस्टर ऑफ इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर रहे हो, एक साथ आपने बहुत सारे इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिए और आप हर इंस्टीट्यूट की क्लास को अटेंड भी कर सकते हो। प्रॉब्लम क्या होता है कि अगर अगर आप ऑफलाइन में कोई एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हो तो आप उस इंस्टीट्यूट का भी एक बैच ज्वाइन करते हो। आप जिस बैच में हो उस बैच में जो टीचर पढ़ा रहा है आप उसी ग्रुप ऑफ एजुकेटर से पढ़ पाते हो, ठीक है। तो ऑफलाइन में तो आप बेसिकली एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन करके भी एक इंस्टीट्यूट नहीं ज्वाइन कर रहे होते हो, आप उसका एक बैच ज्वाइन कर रहे होते हो, ठीक है। जैसे कि मैं मुंबई में पढ़ाता था तो भाई बोरीवली में एक अलग बैच चल रहा है, अंधेरी में अलग बैच चल रहा है, ठीक है, फिर थाने में अलग बैच चल रहा है, ठीक है। तो ये दिक्कत होती है। अब थाने वाला एजुकेटर जो है वो जो है बोरीवली में आके थोड़ी ना पढ़ाने वाला है, ठीक है। सो वहां पर आप बेसिकली एक जो है उस इंस्टीट्यूट का भी एक बैच ज्वाइन कर रहे होते हो। यहां पर उल्टा है, यहां पर आपने अगर एक सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म ज्वाइन किया है, आप लिटरली यहाँ पे हर एक बैच में जाके देख पाते हो कि यार क्या क्या चल रहा है और आपको यहाँ पे सबसे ज्यादा बढ़िया और सबसे ज्यादा अच्छे तरीके से समझ में कहाँ पे आ रहा है, ठीक है। That is the benefit which students are taking and that is the reason कि यहाँ पर इतना अमेजिंग रिजल्ट आ पाया है। मल्टीपल एजुकेटर्स यहाँ पर लगे हुए होते हैं, है ना, आपके सारे बच्चों के साथ में यहाँ पर डिस्कशंस हो रहे होते हैं and that actually creates some amazing wave. And Bratin ने यहाँ पर जो है हंड्रेड परसेंटाइल जो है स्कोर करके दिखाया है। आप सारे बच्चे भी यहाँ पर जो है इसी लाइन में लग सकते हैं। मेहनत लेकिन करनी पड़ेगी बच्चों, यहाँ पर जो भी आपको बच्चे नजर आ रहे हैं ये बहुत मेहनती बच्चे हैं, है ना, और यहाँ पर जो है जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करने वाले बच्चे हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप एटलीस्ट वो एक क्वालिटी अपने अंदर, अंदर लेके आए, ठीक है। एंड अनअकैडमी का ऐप तो आपके पास में होना चाहिए, ऐप इंस्टॉल करो और ऐप इंस्टॉल करने के बाद में आप यहाँ पे जो है सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। समीर लाइव के साथ में लेंगे तो मुझे फर्दर आइडिया लगेगा कि आप मेरे स्टूडेंट ऑलरेडी, अ, जो है Unacademy JEE चैनल पर रह चुके हैं, ठीक है। ऑलराइट एंड दैट्स इट। मेरे ख्याल से अभी कुछ ऑफर वगैरह भी चल रहा है for the students who are, uh, going for long term subscription, तो मेक श्योर कि आप इसको एक बार देख लें, है ना। एक साल का अगर लेना चाह रहे हो तो उसके ऊपर तीन महीने आपको मिलते हैं, और अगर दो साल का लेना चाह रहे हो तो आपको चार महीने और एडिशनली मिलते हैं, ताकि यहां पर जो डिले हो रहा है एग्जाम के अंदर बेसिकली उसके अंदर आपको फायदा मिलता है अ, कि पोस्टपोन हो गया या फिर चार अटेम्प्ट हो गए JEE Main के, ठीक है। तो आपका बेसिकली स्टडी ड्यूरेशन इंक्रीज हो गया है, लेकिन, अ, स्टडी ड्यूरेशन इंक्रीज हो गया है तब भी आप यहाँ पे लोगे तो दो साल का ही, लेकिन एडिशनली आपको फोर मंथ मिल जाएंगे ताकि एंड तक, एडवांस तक भी आपको यहाँ पर जो है, अ, रुकावट ना महसूस हो अपने पढ़ाई में, ठीक है। और यहाँ पर ऑब्वियसली आपको Unacademy Combat के बारे में पता चल गया होगा, make sure to give Unacademy Combat, है ना, यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप मिलेगी काफी अच्छी, and that will further help you. And that's it. आज का सेशन यहीं रोकते हैं, कल का सेशन का इंपॉर्टेंस मैंने आपको बता दिया है। So be, be ready to attend the session at nine P M tomorrow sharp. Alright, take care बच्चों, बाय बाय।